Hello everyone, welcome to Wifi Education. Wifi Education की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे रीजनिंग का एक Marathon सेशन जो कि आपको हेल्प करेगा IB ACIO 2 2021 exam में, जो कि 18, 19 और 20 फरवरी 2021 को कंडक्ट किया जाएगा। इस सेशन में हम 50 प्लस क्वेश्चंस को कवर करेंगे जो कि इंपॉर्टेंट होंगे और बिल्कुल आपके एग्जाम ओरिएंटेड होंगे। आपको एग्जाम से पहले इस सेशन को देख के जुड़ जाना है। इस सेशन को देखने के बाद आप किसी भी बुक से इस टाइप के क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर सकते हो। ये Marathon सेशन मैं आप तक लेके आ रहा हूँ। मेरा नाम है Mohit Garg. So let's start the video. सबसे पहले देखिए, हमें एक और दो नंबर क्वेश्चंस के रिलेटेड हमें डायरेक्शंस गिवन हैं। हमें पूछा गया है इस क्वेश्चन मार्क प्लेस पर क्या आएगा। ये बेसिकली हमें इस क्वेश्चन में पूछा गया है। इस सीरीज में सबसे पहले देखिए लॉजिक क्या लगाया गया है। अगर हमने 16 से लेकर 17 तक जाना है हमें ऐड करना पड़ेगा एक। इसी तरह 17 से 15 तक जाना है तो हमें माइनस करना पड़ेगा 2। इसी तरह हमें 15 से 18 तक जाना है प्लस 3 करेंगे। इसी तरह 18 से 14 तक आना है तो हम माइनस 4 करेंगे। इसी तरह हमें पता चल गया 1 2 3 4, यानी अगला जो डिजिट होगा वो कितना होगा, 5 होगा। प्लस माइनस प्लस माइनस, यानी अगला कौन सा होगा, प्लस होगा। यानी 14 प्लस 5 कितना हमारे पास डिजिट है जो आएगा इस क्वेश्चन मार्क प्लेस पे, वो आएगा 19 यानी 19। इसका सही उत्तर है सी ऑप्शन 19 19। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, second number question. Second number question again आपको सीरीज दी गई है। आपको पूछा गया है इस क्वेश्चन मार्क प्लेस पर कौन सा डिजिट आएगा। सबसे पहले देखिए इसमें लॉजिक क्या लगाया गया है। इसमें अगर एक की बात करें, सबसे पहले एक की अब हमने करनी है एक पावर। जब हम एक की एक पावर करेंगे तो हमें जो वैल्यू मिलेगी वो कितनी मिलेगी, एक मिलेगी। इसी तरह जब हम दो का स्क्वायर करेंगे तो हमें जो वैल्यू मिलेगी वो कितनी मिलेगी, चार मिलेगी। इसी तरह जो नेक्स्ट डिजिट होगा वो कितना होगा, तीन होगा। तीन की करनी है अब क्यूब। पहले एक पावर थी, दो पावर, फिर तीन पावर। तीन की क्यूब करेंगे तो हमें जो वैल्यू मिलेगी वो मिलेगी 27। यानी इस क्वेश्चन का जो सही उत्तर है वो है ए ऑप्शन 27। उसके बाद नेक्स्ट भी देखिए दो सौ छप्पन, दो सौ छप्पन यानी चार का हमें करना है चार पावर, यानी चार गुना चार गुना चार गुना चार, चौकम चौके सोलह, चौकम चौके सोलह, यानी सोलह इंटू सोलह कितना होता है, दो सौ छप्पन। यानी हमारा जो लॉजिक है बिल्कुल वैलिड है, बिल्कुल एग्जैक्ट है, बिल्कुल एक्यूरेट है। इसी तरह हम पाँच का जब पाँच पावर करेंगे तो हमें जो वैल्यू मिलेगी वो कितनी मिलेगी, इकतीस सौ पच्चीस। यानी इस क्वेश्चन का सही उत्तर दिया गया है A option 27। I hope आप सभी को ये क्वेश्चन भी क्लियर हुआ होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है अपन हमारे पास थर्ड नंबर क्वेश्चन। एक कॉलेज है जिसमें बायोलॉजी और मैथ्स की फैकल्टी की रेशो दी गई है फोर रेशो फाइव। अब इनके द्वारा बताया गया है सिक्सटी फाइव मोर स्टूडेंट्स जब मैथ्स फैकल्टी को ज्वाइन करते हैं तो न्यू रेशो दी गई है आठ रेशो ग्यारह। हमें पूछा गया है जो बायोलॉजी फैकल्टी में स्टूडेंट्स हैं उनकी संख्या बेसिकली हमें पूछा गया है। सबसे पहले तो आप लिखिए कि हमारे पास रेशो किसकी दी गई है, बायोलॉजी और मैथ्स। बायोलॉजी और मैथ की जो रेशो दी गई है वो कितनी दी गई है, चार रेशो पाँच यानी फोर एक्स, फोर एक्स और ये कितना हो गया हमारे पास फाइव एक्स। उसके बाद सिक्सटी फाइव स्टूडेंट जो हैं वो मैथ को और ज्वाइन करते हैं, यानी इसमें हम सिक्सटी फाइव ऐड करेंगे तो हमें जो वैल्यू मिलेगी फोर एक्स बटे पाँच x plus sixty five is equal to new ratio कितनी बनती है आठ रेशो ग्यारह यानी आठ बटे ग्यारह। क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना है, ग्यारह चौके चौतालीस, चौतालीस एक्स इज इक्वल टू पाँच आठ चालीस, चालीस एक्स प्लस आठ को पैंसठ से आप मल्टीप्लाई करना है, आठ से पैंसठ को पाँच आठ चालीस, चार रिमाइंडर, छः आठ अड़तालीस, अड़तालीस से चार बावन यानी फिफ्टी टू, यानी प्लस आ गया हमारे पास फाइव फिफ्टी यानी पाँच सौ बीस। चौतालीस एक्स में से चार एक्स आ जाएगा, जब हम चालीस एक्स को माइनस करेंगे तो हमें वैल्यू मिलेगी चार एक्स। इसी तरह पाँच सौ बीस एज इट इज़ आ जाएगा और एक्स की वैल्यू हमारे पास कितनी आ चुकी है पाँच सौ बीस बटे चार, ये हमारे पास वैल्यू आ चुकी है एक सौ तीस। एक सौ तीस जो वैल्यू है हमारे पास वो किसकी आ चुकी है, एक्स की वैल्यू आ चुकी है। हमें पूछा गया है how many students are there in biology faculty, biology faculty में कितने स्टूडेंट हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो इनकी संख्या जो है वह है फोर एक्स, तो हम एक सौ तीस को चार से मल्टीप्लाई कर देंगे, तेरह चौके बावन यानी पाँच सौ बीस, तेरह चौके बावन यानी पाँच सौ बीस जो स्टूडेंट हैं वो बायोलॉजी फैकल्टी को बिलोंग करते हैं, यानी इसका जो सही उत्तर है वो है ये ऑप्शन पाँच सौ बीस। आई होप आप सभी को ये क्वेश्चन भी क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास फोर्थ नंबर क्वेश्चन। एक ट्रेन है जिसकी लंबाई दी गई है दो सौ चालीस मीटर और इसकी स्पीड है साठ किलोमीटर प्रति घंटा, और एक और अनदर ट्रेन है जिसकी लेंथ है दो सौ सत्तर मीटर और इसकी स्पीड दी गई है अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा। हमें पूछा गया है ये दोनों ट्रेन्स ऑपोजिट डायरेक्शंस में हैं और एक दूसरे को ये दोनों ट्रेन्स कितने टाइम में क्रॉस कर देंगे, ये बेसिकली हमें पूछा गया है। मान लो ये हमारे पास एक ट्रेन है जो कि इस तरफ जाती है और जो सेकंड ट्रेन है वो इस तरफ जाती है। इसकी जो लंबाई है वो है दो सौ चालीस, इसकी लंबाई है दो सौ सत्तर दी गई है और इसकी स्पीड है साठ किलोमीटर प्रति घंटा, इसकी स्पीड दी है अड़तालीस किलोमीटर प्रति घंटा। ये दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन होने की वजह से इनकी जो स्पीड होगी वो रिलेटिव स्पीड यूज़ होगी, यानी इन दोनों की स्पीड है जो वो ऐड कर देंगे हम। रिलेटिव स्पीड हमारे पास आ चुकी है साठ प्लस अड़तालीस, साठ प्लस अड़तालीस करेंगे तो हमें वैल्यू मिलेगी एक सौ आठ। एक सौ आठ ये आ चुकी है हमारे पास किलोमीटर प्रति घंटा और इसको हमने मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लेना है। पाँच बटे अठारह से मल्टीप्लाई करेंगे, अठारह पाँच नब्बे, अठारह छः एक सौ आठ, यानी हमारे पास जो रिलेटिव स्पीड आ चुकी है दोनों ट्रेन्स की वो कितनी आ चुकी है थर्टी मीटर पर सेकेंड। और हमें ये भी पता है स्पीड इज इक्वल टू क्या होता है, डिस्टेंस ओवर टाइम, और टाइम भी पता है हमें, टाइम इस तरफ जाएगा तो डिस्टेंस ओवर स्पीड हो जाएगी। टाइम हमें निकालना है और इनकी जो दोनों की लेंथ है यानी दोनों का डिस्टेंस कितना हो चुका है हमारे पास दो सौ चालीस प्लस दो सौ सत्तर, दो सौ चालीस प्लस दो सौ सत्तर, जीरो एक ग्यारह और तीन सौ चार सौ पाँच सौ दस, पाँच सौ दस, दो एक दो चार चार और एक रिमाइंडर आ जाएगा पाँच सौ दस। पाँच सौ दस इन दोनों का डिस्टेंस आ चुका है, यानी पाँच सौ दस हमारे पास लेंथ आ चुकी है। और हमारे पास जो इनकी स्पीड दी गई है वो कितनी दी गई है, तीस मीटर पर सेकंड। बटे कर देंगे हम तीस से, जीरो के साथ जीरो कैंसिल, सतारह तीन इक्यावन यानी सतारह सेकंड। दोनों ट्रेन्स को सतारह सेकंड लगेंगे एक दूसरे को क्रॉस करने के लिए, यानी इसका सही उत्तर दिया गया है वो दिया गया है डी ऑप्शन में सतारह सेकंड। आई होप आप सभी को ये क्वेश्चन भी क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास फिफ्थ नंबर क्वेश्चन, पांच number question, the positions of how many digits of the number, यानी कितने नंबर ऑफ डिजिट हैं जो कि एज इट इज रहेंगे, रिमेन अनचेंज रहेंगे जब हम इनको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करेंगे, रीअरेंज करने के बाद, ये पूछा गया है। सबसे पहले तो आप देखिए इनमें सभी डिजिट में सबसे जो छोटा नंबर दिया गया है वो कौन सा दिया गया है। सबसे जो छोटा डिजिट है वो है हमारे पास एक, एक आ जाएगा यहाँ पे, और नेक्स्ट है हमारे पास थ्री, थ्री यहाँ पे आ जाएगा, थ्री के बाद फोर दिया गया है, फोर के बाद फाइव, फाइव के बाद सिक्स, सिक्स के बाद सेवन, सेवन के बाद नाइन। ये हमारे पास डिजिट आ चुके हैं। हमें पूछा गया है कितने डिजिट एज इट इज़ रहेंगे, रिमेन अनचेंज रहेंगे, ये बेसिकली हमें पूछा गया है। सबसे पहले देखिए हमारे पास चार नहीं है, छः नहीं है, एक नहीं है, तीन नहीं है, पाँच नहीं है, सात भी है और नाइन भी है, यानी सात और नौ डिजिट जो हैं वो रिमेन अनचेंज रहेंगे। यही पूछा गया है कितने डिजिट रिमेन अनचेंज रहेंगे, यानी दो डिजिट आ चुके हैं हमारे पास, यानी इस क्वेश्चन का जो राइट बने, आंसर बनेगा वो बनेगा बी ऑप्शन टू। इसका सही उत्तर है बी ऑप्शन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास सिक्स नंबर क्वेश्चन, छः नंबर क्वेश्चन। इसमें कहा गया है Ram ranks thirty seventh in the class, यानी राम का जो रैंक है वो है थर्टी सेवन्थ क्लास में। हमें ये नहीं पता कि इसका टॉप से या फिर बॉटम से या फिर लेफ्ट से या फिर राइट से, हमें इसका रैंक नहीं दिया गया। उसके बाद नेक्स्ट बताया गया है Manoj is seventeenth ranks ahead of Ram in the class, यानी जो रैंक राम का है उससे सत्रह रैंक आगे रैंक है किसका, मनोज का। मनोज का जो रैंक है फ्रॉम द लास्ट फोर्टी सिक्स है, यानी एक पर्सन है जिसका नाम है मनोज, इसका जो लास्ट से रैंक दिया गया है वो कितना दिया गया है हमें, वो दिया गया है मनोज का फोर्टी सिक्स। फोर्टी सिक्स मान लो यहाँ पे हमारे पास एक नंबर है, ये हमारे पास एक लाइन है और यहाँ पे एक रैंक है फोर्टी सिक्स, ये है मनोज का रैंक, मनोज का, और फोर्टी सिक्स इसका रैंक है। उसके बाद मनोज जो है वो सत्रह प्लेस जो है वो आगे है राम से, यानी राम जो है वो नीचे होगा क्योंकि इनके द्वारा बताया गया है जो मनोज है वो सत्रह रैंक आगे है किससे, राम से, यानी राम जो है वो मान लो यहाँ पे होगा, राम यहाँ पे मान लो, और सत्रह प्लेस आगे होने की वजह से इसका जो रैंक होगा फोर्टी सिक्स से हमें सत्रह माइनस करना पड़ेगा, हमारे पास रैंक कितना आ गया ट्वेंटी नाइन था, यानी रैंक जो बॉटम से आया इस राम का वो कितना आ चुका है, ट्वेंटी नाइन था, ट्वेंटी नाइन था। हमें नीचे की तरफ से इसका जो रैंक है वो पता लग चुका है ट्वेंटी नाइन्थ। हमें पता है एक और रैंक गिवन है इस राम का, वो कितना है थर्टी सेवन्थ। ये कहाँ से होगा, और ये होगा टॉप से, क्योंकि हमें बॉटम से मिल चुका है तो हमारा जो दिया गया है क्वेश्चन में वो किससे होगा, वो होगा टॉप से रैंक। इसका टॉप से रैंक कितना आ गया हमारे पास थर्टी सेवन्थ, यानी इसमें पूछा गया है टोटल जो बॉयज़ हैं इस क्लास में वो कितने हैं, thirty seventh plus twenty ninth minus कर देंगे एक। वो क्यों करेंगे, क्योंकि थर्टी सेवन्थ में भी और ट्वेंटी नाइन्थ में भी ये राम जो है दो बार काउंट होने की वजह से हम इसको माइनस कर देंगे एक। इसको माइनस करने के बाद जो हमें वैल्यू मिली वो आएगी सिक्सटी फाइव, यानी इस क्लास में टोटल जो संख्या है स्टूडेंट्स की वो कितनी है सिक्सटी फाइव। इसका सही उत्तर है बी ऑप्शन सिक्सटी फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, seventh number question. Seventh number question में पूछा गया है एक सर्वे करवाया जाता है जिसमें सत्तर परसेंट लोगों के पास क्या है, कार्स हैं, पचहत्तर परसेंट लोगों के पास टीवी हैं और पचपन परसेंट लोगों के पास दोनों हैं, कार और टीवी। हमें पूछा गया है कितने परसेंट ऐसे लोग हैं जिनके पास ना तो कार है ना तो टीवी है, ये पूछा गया है। सबसे पहले तो आप इस तरह के क्वेश्चन को करने के लिए एक वेन डायग्राम बनाइए। इसमें सबसे पहले दिया गया है कार्स वाले, यहाँ पे लिख लेंगे हम कार्स, यहाँ पे हम लिख लेंगे टीवी वाले। कार वाले कितने हैं सत्तर प्रतिशत और सेवेंटी फाइव परसेंट जो है वो क्या है टीवी वाले, सेवेंटी फाइव यहाँ पे आ जाएगा। फिफ्टी फाइव परसेंट लोग जो हैं वो दोनों हैं, यानी फिफ्टी फाइव आ जाएगा हमारे पास यहाँ पे। ये फिफ्टी फाइव जो है इसमें भी कॉमन है, इसमें भी कॉमन है, यानी हम कह सकते हैं सत्तर प्लस पचहत्तर, इसमें माइनस करना पड़ेगा फिफ्टी फाइव, ये हमारे पास एक सौ पैंतालीस, एक सौ पैंतालीस माइनस पचपन, यानी हमारे पास वैल्यू कितनी आ चुकी है नाइन्टी। नाइन्टी परसेंट वो लोग हैं जिनके पास या तो कार है या फिर टीवी है या फिर दोनों हैं या फिर बोथ। ये वो लोग हैं नब्बे परसेंट जो जिनके पास एक चीज़ है या फिर दोनों हैं या फिर टीवी है, ये हमें पता चल चुका है। टोटल जो पर्सन होते हैं, यानी किसी भी फील्ड में पूछा जाए टोटल परसेंटेज कितनी होती है हंड्रेड परसेंट। हंड्रेड परसेंट में से दस दस परसेंट बच जाएगा जब हम नाइन्टी परसेंट माइनस करेंगे, यानी दस परसेंट लोग वो हैं जिनके पास ना तो कार है ना तो टीवी है ना ही दोनों हैं, यानी इसका सही उत्तर होगा सी ऑप्शन दस प्रतिशत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, eighth number question. From the given details estimate of the number of people affected by tuberculosis in particular locality in the year 2012। यानी जिस प्रकार से ये सीरीज बनी हुई है, हमें पूछा गया है इस सीरीज के अकॉर्डिंग 2012 में जो डिजिट आएगा वो कौन सा नंबर आएगा, ये पूछा गया है। सबसे पहले तो आप देखिए एक सौ इकतालीस से लेके हमने जाना है एक सौ छिहत्तर तक का, हमें कितना ऐड करना पड़ेगा, पैंतीस ऐड करना पड़ेगा, पैंतीस। और ये किसका डिजिट होता है, किसका मल्टीप्लिकेशन होता है, सात इंटू पाँच, सात इंटू पाँच। इसी तरह एक सौ तेरह से लेकर एक सौ इकतालीस तक जाना है तो हमें कितना ऐड करना पड़ेगा, हमें ऐड करना पड़ेगा 28 यानी अट्ठाईस, अट्ठाईस किसका मल्टीपल है, सात इंटू चार करेंगे मल्टीप्लाई तो हमें मिलेगा अट्ठाईस। इसी तरह 92 से 113 तक जाना है तो हमें ऐड करना पड़ेगा 21, 21, और ये मल्टीप्लिकेशन होता है सेवन इंटू थ्री। और हमें पता चल गया कि यहाँ पे सेवन का जो टेबल है वो काउंट किया जा रहा है फाइव फोर थ्री, यानी अगला जो डिजिट होगा वो कितना होगा हमारे पास, वो होगा सेवन इंटू टू यानी प्लस करना पड़ेगा फोर्टीन। यहाँ पे नाइन्टी टू में से जब हम फोर्टीन माइनस करेंगे तो हमारे पास जो वैल्यू है वो यहाँ पे आने वाली वो आ जाएगी। बारह में से माइनस करेंगे चार आठ आ जाएगा और यहाँ पे आठ रह गया, आठ में से एक माइनस करेंगे तो सात आ जाएगा, यानी अठहत्तर वैल्यू जो है वो इस क्वेश्चन मार्क प्लेस पे आएगी। यानी इसका सही उत्तर है D option seventy eight, D option is correct answer. Next question देखिए ninth number question, pointing towards the lady in the park Vineet said she is the daughter of my grandfather's only son. यानी एक पर्सन है विनीत जिसके द्वारा एक लेडी को देखने के बाद कहा जाता है she is the daughter, ये डॉटर है माई ग्रैंडफादर्स ओनली सन। हमें पूछा गया है ये विनीत इस लेडी से किस प्रकार से एसोसिएट है, ये पूछा गया है। सबसे पहले तो आप लिखिए इस प्रकार के क्वेश्चन को करने के लिए विनीत, और विनीत को लिखने के बाद हमें यहाँ पे माई ग्रैंडफादर्स ओनली सन यानी माई ग्रैंडफादर्स यानी विनीत का जो फादर होगा वो यहाँ पे आएगा, नेक्स्ट जनरेशन वाला, इसका भी फादर यानी फादर का फादर कौन होगा, ग्रैंडफादर। यहाँ पे आ गया हमारे पास ग्रैंडफादर। ये दोनों तीनों जो है वो मेल कैंडिडेट दिए गए हैं। उसके बाद नेक्स्ट कहा गया है इनके द्वारा she is the daughter of my grandfather's only son, यानी इसके ग्रैंडफादर ये हो गए और इनका सन ये वाले फादर हो गए विनीत के, और इनकी बेटी, इनकी बेटी कौन होगी, यहाँ पे मान सकते हो आप एक एक्स जो है वो कौन है, वो इसकी विनीत की सिस्टर होगी जो कि इस विनीत के फादर की क्या है, डॉटर है। यही पूछा गया है विनीत से किस प्रकार से एसोसिएट है, ये फादर की डॉटर है तो हमें एग्जैक्ट पता चल चुका है विनीत जो है ये क्या है इसका ब्रदर, यानी इसका क्वेश्चन का सही उत्तर होगा ए ऑप्शन ब्रदर, यानी ब्रदर जो है वो है इस क्वेश्चन का राइट उत्तर, A option is correct answer. Next question देखिए tenth number question, the sum of the ages of a son and father is 56 years, यानी एक सन और फादर की जो एज का सम है वो हमें 56 ईयर्स दिया गया है। चार साल बाद इनकी जो रेशो दी गई है वो दी गई है हमारे पास three times of the son, यानी जो फादर की एज होगी वो होगी थ्री और सन की होगी एक, ये हमें रेशो दी गई है हमें चार साल बाद। सबसे पहले तो हमने लिखना है सन, यहाँ पे आप लिख लो सम सन और यहाँ पे लिखना है आपको फादर। उसके बाद नेक्स्ट हमें कहा गया है यहाँ पे लिख लो प्रेजेंट एज, यहाँ पे लिख लो इसके इसके बगल में फ्यूचर की एज। फ्यूचर की एज हमें दी गई है तीन रेशो एक, यानी इसकी जो एज होगी सन की वो मान लो एक्स, इसकी फादर की कितनी एज होगी थ्री एक्स होगी, क्योंकि इनके द्वारा थ्री टाइम्स बोला गया है सन की एज के कंपैरिजन, तो थ्री एक्स हम यहाँ पे लिख लेंगे। और चार साल पहले की बात है, यानी ये तो चार साल बाद की बात है, यानी चार साल पहले इसकी एज क्या होगी एक्स माइनस चार, इसकी फादर की एज कितनी होगी तीन एक्स माइनस चार। इन दोनों का सम जो दिया है हमें वो दिया है फिफ्टी सिक्स, यानी एक्स माइनस फोर plus three x minus four is equal to कितना दिया है फिफ्टी सिक्स और तीन और एक चार एक्स और minus eight is equal to fifty x, fifty six as it is. इसी तरह four x as it is आ जाएगा, एट एक्स जो है इसमें जाके ऐड हो जाएगा फिफ्टी सिक्स प्लस एट, यानी हमारे पास फोर एक्स की जो वैल्यू है वो आ चुकी है चौंसठ और एक्स की वैल्यू यहाँ से हमारे पास आ चुकी है सिक्सटीन यानी सोलह। सोलह जो वैल्यू है हमारे पास वो एक्स की आ चुकी है। हमें पूछा गया है इनकी जो एज है वो पूछी गई है कितनी है, यानी प्रेजेंट की एज पूछी गई है क्योंकि यहाँ पे इनके द्वारा आर यूज़ किया गया है, यानी प्रेजेंट की एज यूज़ की गई है। यहाँ पे अगर x यानी x की वैल्यू कितनी है सोलह, सोलह में से चार माइनस करेंगे तो वैल्यू आ चुकी है सन की बारह, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास फादर, फादर की एज कितनी होगी सोलह तीन अड़तालीस, अड़तालीस माइनस चार यानी कितनी आ चुकी है चौतालीस, बारह और चौतालीस इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही उत्तर होगा जो कि हमें ए ऑप्शन में दिया गया है, यानी इस क्वेश्चन का सही उत्तर है बारह और चौतालीस साल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हमें पूछा गया है इस सीरीज में रॉन्ग नंबर कौन सा दिया गया है, ये हमने ढूंढना है कौन सा जो नंबर है हमें वो बिल्कुल रॉन्ग दिया गया है इस सीरीज के अकॉर्डिंग। सबसे पहले देखिए बत्तीस प्लस कितना करें हमारे पास चालीस आ जाए, हमें करना पड़ेगा ऐड एट, इसी तरह यहाँ पे सेवन ऐड करना पड़ेगा, यहाँ पे कितना ऐड करना पड़ेगा छः, इसी तरह यहाँ पे कितना ऐड करना पड़ेगा पाँच, इसी तरह यहाँ पे कितना ऐड करना पड़ेगा हमें चार, यानी चार ऐड करने के बाद हमें चौदह आना चाहिए, बट यहाँ पे नौ में चार ऐड करेंगे तो तेरह आएगा, यानी जो नाइन संख्या दी गई है, नाइन नंबर दिया गया है, ये हमें गलत दिया गया है, यानी इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा डी ऑप्शन नाइन, क्योंकि ये सीरीज ऐसे कंप्लीट होगी सही बिल्कुल दस, चौदह, उन्नीस, पच्चीस, बत्तीस और चालीस, क्योंकि दस में चार ऐड करेंगे तो चौदह आ जाएगा, इसी तरह चौदह में पाँच ऐड करेंगे उन्नीस आ जाएगा, उन्नीस प्लस छः पच्चीस, पच्चीस प्लस सात बत्तीस, बत्तीस प्लस आठ चालीस, यानी इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा डी ऑप्शन नाइन। यहाँ पे नाइन की बजाय टेन आएगा इस सीरीज को सही बनाने के लिए, इसका सही उत्तर है D option nine. Next question देखिए बारह नंबर क्वेश्चन, एक एक्यूरेट क्लॉक है जो कि आठ बजे सही समय जो है वो दिखाता है। एक्यूरेट क्लॉक जो है आठ बजे मॉर्निंग में सही समय दिखाता है। हमें कहा गया है कितने परसेंट, कितने डिग्री का जो एंगल है वो रोटेट होगा इस हर हैंड के माध्यम से जब ये दो बजे दोपहर को कितने डिग्री का एंगल बनाएगा। यानी मान लो हमारे पास एक क्या है, ये है वॉल क्लॉक, ठीक है, और यहाँ पे बारह, छः, नौ और तीन ये हमारे पास आ चुका है। हमारे पास ये दो बजे का है, दो लिख लेंगे, और एक आठ दिया गया है, आठ लिख लेंगे। यानी हमारे पास एक सुई है यहाँ पे, ये है हर हैंड और ये है हमारे पास मिनट हैंड। और हमें पूछा गया है जब ये आठ वाली सुई इस दो पे चली जाएगी, इसमें जो एंगल होगा वो कितने डिग्री का होगा, ये बेसिकली हमें इस क्वेश्चन में पूछा गया है। सबसे पहले इस प्रकार के क्वेश्चन को करने के लिए हमें पता होना चाहिए जो हर हैंड होती है हमारे पास, हर हैंड ये हमारे पास कितने डिग्री का एंगल बनाती है एक मिनट में। एक मिनट में ये जो एंगल बनाती है वो बनाती है जीरो पॉइंट पाँच डिग्री का, यानी हाफ डिग्री का। इसके बाद हमें ये पता चल चुका है कि 60 मिनट यानी एक घंटे में कितने डिग्री का एंगल बनेगा, वो बनेगा 30 डिग्री का। 0.5 को जब हम 60 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें वैल्यू कितनी मिल जाएगी, 30 डिग्री की। और हमें पता है कि 8 से लेके हमें जाना है 2 बजे तक, यानी 8 से लेके जाना है 2 बजे तक। 8 से सबसे पहले जाएंगे 8 से 9, 9 से 10, 10 से 11, 11 से 12, 12 से 1, 1 से 2, यानी हमारे पास कितने इंटरवल आ चुके हैं, 1 2 3 4 5 6, टोटल 6 घंटे इस सुई को घुमाना है। हमें पूछा गया कितने डिग्री का एंगल बनेगा, 30 डिग्री इंटू 6 कर देना है, आपको मिलेगा एंगल 180 डिग्री का। यानी इसका सही उत्तर होगा D option 180 degree. D option is correct answer, 180 degree. Next question देखिए, 13 से लेकर 17 नंबर क्वेश्चन तक हमें एक पजल टाइप क्वेश्चन दिया गया है। हमें इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के लिए इस पजल को सॉल्व करना पड़ेगा। सबसे पहले देखिए, इसमें कहा गया है Honda car was to the immediate right of Tata. ये हमें कार्स दी गई हैं डिफरेंट कंपनीज के द्वारा, जिन जो कि एक एग्जीबिशन करवाया जाता है। इसमें 7 कंपनी जो हैं कार कंपनीज, इनके द्वारा पार्टिसिपेट किया जाता है, इनके द्वारा अपनी कारें जो हैं वो दिखाई जाती हैं इस एग्जीबिशन में। हमें ये 4 पॉइंट दिए गए हैं, इनको अरेंज करने के बाद हम सॉल्व करेंगे इस 13 से लेकर 17 नंबर क्वेश्चन तक का। सबसे पहले तो देखिए, Honda car was to the immediate right of Tata, यानी जो होंडा कार है हमारे पास वो इमीडिएट राइट है किस कार से, टाटा कार से। यानी हमें दिया गया है जो होंडा कार है वो इमीडिएट राइट है किससे, टाटा से। यहाँ पे हम लिख लेंगे होंडा कार। इसी तरह Tata car was fourth to the right of Fiat, यानी यहाँ पे एक कार मान लो जिसका नाम है फिएट। फिएट कार मानने के बाद हमें कहा गया है टाटा जो है फोर्थ राइट पे है फिएट से, यानी 1 2 3 यहाँ पे आ जाएगी कौन सी कार हमारे पास, टाटा। टाटा। उसके बाद हमें ये भी पता है टाटा के बगल में कौन सी कार है, होंडा। यहाँ पे कार टाटा आ गई, यहाँ पे कौन सी कार आ गई हमारे पास, होंडा कार आ चुकी है। नेक्स्ट देखिए, Maruti car was between Hyundai and Toyota, यानी जो मारुति कार है ये ह्यूंडई ह्यूंडई और टोयोटा के बीच है। टोयोटा टोयोटा यहाँ पे आ गई और इन दोनों के बीच कौन सी कार है, मारुति। मारुति। ये दोनों जो पोजीशंस हैं ये चेंज हो सकती हैं, यानी ह्यूंडई यहाँ पे ह्यूंडई की जगह पे टोयोटा आ सकती है, टोयोटा की जगह पे ह्यूंडई आ सकती है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, Fiat was third to the left of Hyundai. Fiat जो है ये थर्ड लेफ्ट है किससे, ह्यूंडई से। यानी अगर यहाँ पे ह्यूंडई आ जाए तो हमें फिएट की जो पोजीशन है वो सही बन जाएगी, यानी जो ह्यूंडई कार है वो कहाँ पे आ जाएगी, यहाँ पे आ जाएगी Hyundai car. Hyundai car settle करने के बाद हमें नेक्स्ट जो कार सेटल करनी है वो कौन सी करनी है, मारुति। मारुति यहाँ पे नहीं आ सकती, मारुति यहाँ पे तो आ सकती है, मारुति कार यहाँ पे आ जाएगी। मारुति यहाँ पे आने के बाद टोयोटा के लिए हमें एक ही जगह बचती है, वो बचती है ये वाली टोयोटा कार यहाँ पे आ जाएगी। और हमें कहा गया है जो फिएट है वो लेफ्ट हैंड या फिर राइट हैंड एंड पे होनी चाहिए, यानी किसी एंड पे होनी चाहिए। फिएट जो है वो लेफ्ट हैंड लेफ्ट साइड से एंड पे आ चुकी है। हमारे पास टोटल सात कारें हैं। लेफ्ट पे हमारे हमारे पास जो फिएट है वो आ चुकी है और राइट हैंड साइड पे जो हमारे पास कार जो बची हुई है वो कौन सी है हमारे पास, वो बची हुई है मर्सिडीज कार। मर्सिडीज कार हमारे पास यहाँ पे आ जाएगी। ये हमारी पूरी की पूरी जो पजल है वो सॉल्व हो चुकी है। नेक्स्ट हम सॉल्व करते हैं जो कि तेरह से लेकर सत्रह नंबर क्वेश्चन तक हमें इस पजल से पूछे गए थे। सबसे पहले देखिए थर्टींथ नंबर क्वेश्चन, तेरह number question, which of the following was the correct position of Mercedes. Mercedes की जो एग्जैक्ट पोजीशन है वो हमें करेक्ट पोजीशन वो वहाँ यहाँ पे हमें पूछा गया है। सबसे पहले तो आप देख सकते हो जो मर्सिडीज कार है हमारे पास वो यहाँ पे गिवन है और हमें पूछा गया है कौन सी इस अकॉर्डिंग सही ऑप्शन हमें दिया गया है। इस क्वेश्चन का जो सही उत्तर है वो है D option, fourth to the right of Maruti. यहाँ पे आप देख सकते हो ये कार रही मारुति और इसके फोर्थ राइट पे कौन सी कार है वो है मर्सिडीज। वन टू थ्री फोर, यानी मर्सिडीज कार जो है वो है fourth right to the Maruti car. यानी इस क्वेश्चन का सही उत्तर है हमारे पास D option, fourth to the right of Maruti. Next question देखिए फोर्टीन्थ नंबर क्वेश्चन, चौदह नंबर क्वेश्चन हमें पूछा गया है कौन सी स्टेटमेंट बिल्कुल सही दी गई है, which of the following is definitely true. Definitely true कौन सी हमें जो है वो दी गई है हमें पूछा गया है। सबसे पहले तो मैं आपका इस, इसका आंसर बता दूं, इसका जो आंसर है वो है B option, Honda car is to the immediate left of Mercedes. यानी जो हमारे पास होंडा कार जो है वो इमीडिएट लेफ्ट है मर्सिडीज कार के। मर्सिडीज कार जो है वो यहाँ पे रही हमारे पास और जो होंडा कार है वो हमारे पास यहाँ पे है। होंडा कार जो है वो है इमीडिएट लेफ्ट ऑफ मर्सिडीज। यानी इस क्वेश्चन का सही उत्तर है B option, Honda car is to the immediate left of Mercedes car. Next question देखिए पंद्रह number question, which cars are on the immediate either sides of Honda car. यानी होंडा कार जो है इसकी दोनों साइड पे जो कार्स हैं वो कौन सी है। सबसे पहले तो आप देखिए होंडा कार हमारे पास ये रही, इसके दोनों अगल और बगल में दोनों जो लेफ्ट और राइट में जो कार्स दी गई हैं वो कौन सी है, एक तो है टाटा, एक है मर्सिडीज। यानी मर्सिडीज और टाटा कार जो हैं वो इसके अगल और बगल में दी गई हैं, यही हमें पूछा गया है। दिए गए चार ऑप्शन में से किसी भी ऑप्शन में हमें टाटा और मर्सिडीज नहीं दिया गया। यानी इस क्वेश्चन का हमारे पास जो सही उत्तर होगा वो होगा D option, none of the above is correct. यानी मर्सिडीज और टाटा कार जो है वो हमें नहीं दिया गया, मर्सिडीज दिया गया बट टाटा नहीं दिया गया। इसी तरह ये भी नहीं, ये भी नहीं, यानी आंसर बनेगा हमारा D option, none of the above is correct. Next question देखिए सिक्सटीन्थ नंबर क्वेश्चन, सोलह नंबर क्वेश्चन हमें पूछा गया है दिए गए चार ऑप्शन में से चार स्टेटमेंट में से कौन सी स्टेटमेंट हमें बिल्कुल सही दी गई है, which of the following statement is definitely true. इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है हमारे पास वो है A option, Maruti is to the immediate left of Hyundai. हाँ, यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे पास ह्यूंडई कार जो है वो हमारे पास ये रही, ये रही हमारे पास ह्यूंडई कार और इसके इमीडिएट लेफ्ट पे कौन सी कार है, मारुति कार। यहाँ पे आप देख सकते हो मारुति कार जो है वो इमीडिएट लेफ्ट है ह्यूंडई कार से। यही हमें पूछा गया है कौन सी स्टेटमेंट बिल्कुल सही दी गई है। यानी इस क्वेश्चन का सही उत्तर बनेगा A option, Maruti is to the immediate left of Hyundai car. इसका सही उत्तर है ए ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सत्रह number question, which of the following groups of cars is to the right of Hyundai car, यानी ह्युंडई कार के जो राइट में कार्स दी गई हैं वो कौन कौन सी दी गई हैं। सबसे पहले देखिए आप, ह्युंडई कार जो है वो हमें यहाँ पे दी गई है। इसके राइट पे कौन सी कार्स हमें दी गई हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो टाटा, होंडा और मर्सिडीज। टाटा, होंडा और मर्सिडीज, ये हमें जो ऑप्शन में दी गई हैं वो दी गई हैं हमें सी ऑप्शन में। मर्सिडीज, होंडा और टाटा, यानी टाटा, होंडा और मर्सिडीज, ये तीनों की तीनों कार जो हैं वो है राइट साइड इस कार से जिसका नाम है ह्युंडई कार। इसका सही उत्तर है C option, Mercedes, Honda and Tata car. Next question देखिए 18 नंबर क्वेश्चन हमें पूछा गया है find the odd out in the following anagrams, यानी इस एनाग्राम्स में से पूछा गया है ओड आउट कौन सा दिया गया है हमें। सबसे पहले तो मैं आपको इसका आंसर बता दूं, इसका जो आंसर है वो है बी ऑप्शन UNEP। ये एक इंटरनेशनल लेवल की ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है यूनाइटेड नेशंस इन्वायरमेंट प्रोग्राम, जिसका हेडक्वार्टर मुख्यालय है कहाँ पे, नैरोबी, कीनिया की राजधानी में। ये आप याद रख सकते हो। यहाँ पे सबसे पहले देखिए ए ऑप्शन, ए ऑप्शन में हमें दिया गया है EHDLI। अगर हम इसको रीशफल करें, यानी सबसे पहले हम डी यूज़ करें, उसके बाद ई यूज़ करें, एच एल आई, ये हमारे पास कौन सा एक सिटी बन चुका है इंडिया का, दिल्ली सिटी बन चुका है। इसी तरह जो सेकंड है, थर्ड हमारे पास ऑप्शन दिया गया है वो दिया गया है MMUAIB। इसको हम जब अरेंज करेंगे तो हमें जो सिटी मिलेगा वो कौन सा मिलेगा, MUMBAI, यानी मुंबई। इसी तरह नेक्स्ट हमारे पास एक सिटी का नाम दिया गया है, जब हम इसको अरेंज करेंगे वो सिटी बनेगा हमारा मॉस्को। मॉस्को एक रशिया का सिटी है, ये आपको पता होगा सबको। ये तीन सिटी हैं, बट ये एक इंटरनेशनल लेवल की ऑर्गेनाइजेशन है जो कि इसमें ओड वन आउट हमें दी गई है। इसका सही उत्तर है B option, UNEP is correct, B option. Next question है हमारे पास नाइनटीन्थ नंबर क्वेश्चन, उन्नीस नंबर क्वेश्चन। एक गर्ल है जो कि अपने पेट डॉग के पीछे भागती है और इसके द्वारा इस कंडीशन के अकॉर्डिंग सारा जो डाटा है हमें वो दिया गया है। इसको हमने इसी अकॉर्डिंग इसको अरेंज करना है डायरेक्शन के हिसाब से। हमें सबसे पहले तो एक प्रकार की डायरेक्शन बना लेनी है आपको सबसे पहले क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट। ये डायरेक्शन बनाने के बाद आपको देखना है गर्ल जो है वो अपने पेट डॉग के पीछे भागती है और 20 मीटर वेस्टवर्ड की तरफ जाती है, यानी इसका 20 मीटर किस तरफ होगा, इस तरफ होगा। ये गई 20 मीटर। 20 मीटर जाने के बाद she saw the dog who turned left and and ran after it for 15 metre, यानी इसके द्वारा लेफ्ट टर्न लिया जाता है और ये जाती है 15 मीटर। इसकी फेस इस तरफ होने की वजह से इसका जो लेफ्ट होगा वो नीचे की तरफ होगा और ये चली गई 15 मीटर, 15 मीटर ये जा चुकी है। नेक्स्ट बताया गया है the dog got into another lane, यानी इसके द्वारा अगेंस्ट एक टर्न लिया जाता है लेफ्ट टर्न। लेफ्ट टर्न लेने के बाद इसके द्वारा 25 मीटर का डिस्टेंस जो है वो कवर किया जाता है, यानी हमारे पास 20 तो यहाँ पे हो चुका है, 5 मीटर और डिस्टेंस तय किया जाता है, यहाँ पे 25 मीटर इसका डिस्टेंस कवर हो जाता है। नेक्स्ट क्या आ गया है इनके द्वारा succeeded in catching the dog, यहाँ पे इसके द्वारा इस डॉग को पकड़ा गया और इसके द्वारा एक टर्न और लिया गया आठ मीटर राइट साइड, यानी इसका राइट किस तरफ होगा, नीचे की तरफ होगा। इसके द्वारा इस तरफ टर्न लेने के बाद आठ मीटर डिस्टेंस कवर किया जाता है। यहाँ पे आठ मीटर डिस्टेंस कवर करने के बाद ये यहाँ पे पहुँच चुकी है जो एक गर्ल है। इसके बाद इसके द्वारा अपोजिट डायरेक्शन में स्ट्रेट लाइन में, यानी इसी लाइन में अपोजिट डायरेक्शन में ये चलती है तेईस मीटर, यानी इसका नीचे की तरफ जो होगा सही डायरेक्शन होगी, बट अपोजिट डायरेक्शन इसका ऊपर के नीचे ऊपर की तरफ होगी। यानी हम कह सकते हैं ये जो गर्ल है ये इस तरफ चली गई, इस तरफ जाने की वजह से इसके द्वारा आठ मीटर का डिस्टेंस ये कवर किया गया, पंद्रह मीटर का डिस्टेंस ये कवर किया गया। यानी ये जो डिस्टेंस है, यानी यहाँ से ये चली थी ये पॉइंट से इसके सामने ये पहुँच चुकी है वापस आने के बाद। तेईस मीटर चलने के बाद हमें पूछा गया है ये अपने घर से कितने मीटर दूर है और किस डायरेक्शन में इसको जाना पड़ेगा। How far and in which direction she has to go in order to reach her home, यानी अपने घर में पहुंचने के लिए इसको कितने मीटर का डिस्टेंस कवर करना पड़ेगा और किस डायरेक्शन में जाना पड़ेगा, ये पूछा गया है। सबसे पहले तो आप देखिए इस डायरेक्शन में इसको जाना पड़ेगा, ये कौन सी डायरेक्शन हो चुकी है हमारे पास, वो हो चुकी है वेस्ट डायरेक्शन। और कितना डिस्टेंस हो चुका है यहाँ पे मैंने आपको बताया था ये डिस्टेंस जो है वो बीस मीटर का है, यानी यहाँ तक कितने मीटर का डिस्टेंस हो गया बीस मीटर का। ये डिस्टेंस कितने मीटर का हो गया हमारे पास, ये डिस्टेंस हो चुका है पाँच मीटर, पाँच मीटर टूवर्ड्स वेस्ट, यानी इसका सही उत्तर है हमारे पास डी ऑप्शन, पाँच metre towards west direction. Next question है हमारे पास बाईस से लेकर बीस से लेकर बाईस नंबर क्वेश्चन तक हमें डायरेक्शंस गिवन है, इनको अरेंज करने के बाद रीशफल करने के बाद हमें पूछा गया है इस क्वेश्चन का आंसर बीस से लेकर बाईस नंबर क्वेश्चन तक का। सबसे पहले तो देखिए आप इसमें पूछा गया है बीस नंबर क्वेश्चन में if the position of the first and third, यानी पहला और तीसरा डिजिट, यानी इन दोनों की जो पोजीशंस हैं वो रिवर्स करने के बाद हमें कहा गया है कौन सा जो डिजिट है वो मिडिल में आएगा लोएस्ट नंबर का, यानी लोएस्ट नंबर जो होगा बनने के बाद, यानी रीअरेंज करने के बाद जो लोएस्ट नंबर होगा उसका मिडल डिजिट हमें पूछा गया है। सबसे पहले इस प्रकार के क्वेश्चन को करने के लिए आपको देखना है कि हमें लोएस्ट नंबर पूछा गया है या फिर हाईएस्ट नंबर पूछा गया है। हमें पूछा गया है लोएस्ट नंबर, तो हम लोएस्ट नंबर की तरफ फोकस करेंगे क्योंकि जो थर्ड डिजिट है वो पहली डिजिट पर आने की वजह से नंबर का जो फॉर्मेशन होगा वो थर्ड डिजिट से ही सही होगा। यानी इसको जब हम रीशफल करेंगे तो हमारे पास आठ यहाँ पे आ जाएगा, दो एज इट इज़ आएगा और पाँच यहाँ पे आएगा, हमारे पास आठ सौ पच्चीस आ चुका है। इसी तरह जब थर्ड डिजिट पहले प्लेस पे आएगा तो नंबर इसी तरह से फॉर्म होगा। तो हमने सबसे जो छोटा नंबर है तीसरे डिजिट पर वो कौन सा है हमारे पास तीन, यानी चार सौ तिरासी। चार सौ तिरासी को अरेंज करने के बाद इसको हम अरेंज करेंगे तीन आठ चार, तीन सौ चौरासी हो चुका है। हमें पूछा गया है इसमें जो मिडिल वाला डिजिट होगा वो कौन सा होगा, मिडिल वाला डिजिट जो है वो कौन सा है हमारे पास D option D. D digit जो है एट वाला ये मिडिल में आएगा इसको रीअरेंज करने के बाद, यानी इस क्वेश्चन का सही उत्तर है हमारे पास डी ऑप्शन एट।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 21 नंबर क्वेश्चन, इसमें कहा गया है पहले और दूसरे डिजिट को अरेंज करने के बाद, रिवर्स करने के बाद हमें पूछा गया है जो हाईएस्ट नंबर का थर्ड डिजिट होगा वो कौन सा होगा, यानी पहला और दूसरा डिजिट जब हम रीअरेंज कर लेंगे, रिवर्स कर लेंगे, उसके बाद जो तीसरा डिजिट होगा हाईएस्ट नंबर का वो पूछा गया है कौन सा होगा। यानी हम ये कह सकते हैं सेकंड वाला जो नंबर होगा वो पहले नंबर पे आएगा, सेकंड वाला डिजिट जो है वो पहले पे आने की वजह से सबसे जो बड़ा डिजिट दिया गया है वो हमने ढूंढना है। इसमें सबसे जो सेकंड प्लेस पे कौन सा डिजिट दिया गया है, 9 दिया गया है, यानी 9 पहले पे आ जाएगा, 2 सेकंड पे आ जाएगा, इसी तरह 5 एज इट इज़ आ जाएगा। इसी तरह हमें पूछा गया है जो हाईएस्ट नंबर का थर्ड डिजिट होगा वो कौन सा होगा, इसका थर्ड डिजिट कौन सा है हमारे पास, वो है 5। यानी इस क्वेश्चन का जो सही उत्तर होगा वो कौन सा होगा, डी ऑप्शन 5। 5 जो है वो होगा थर्ड डिजिट जो हाईएस्ट नंबर होगा, जो कि हमें डी ऑप्शन में दिया गया है। इसका सही उत्तर है 5, डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 22 नंबर क्वेश्चन, इसमें कहा गया है if the second digit of second lowest number, यानी जो सेकंड लोएस्ट नंबर है उसका हमें फाइंड करना है सेकंड डिजिट, उसके बाद उसको सब्ट्रैक्ट करना है from the third digit of the highest number, यानी जो हाईएस्ट नंबर है उसका थर्ड डिजिट उसमें से माइनस करना है second digit of second lowest number. यानी सबसे पहले तो हमें जो हाईएस्ट नंबर है वो ढूंढना है, कौन सा हमें इनमें दिया गया है। इनमें आप देख सकते हो इसमें जो सबसे जो हाईएस्ट नंबर दिया गया है वो दिया गया है 619। 619 में से जो थर्ड डिजिट है हमारे पास वो कितना है, 9, 9 माइनस। उसके बाद second digit of second lowest number, second lowest सबसे लोएस्ट कौन सा हो गया नंबर हमारे पास 295, और सेकंड लोएस्ट कौन सा हो गया हमारे पास 374। 374 का जो सेकंड डिजिट है वो कौन सा है 7, 7 माइनस कर देंगे, 9 माइनस 7 कितना आ चुका है हमारे पास 2, यानी 2। यानी इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा बी ऑप्शन 2। इसका सही उत्तर है बी ऑप्शन 2। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 23 नंबर क्वेश्चन, कैप्टन जिस प्रकार से टीम का लीडर होता है उसी प्रकार से डायरेक्टर का जो रिलेशन होगा वो किस किससे होगा। यानी सबसे पहले तो आप देखिए जो टीम होती है इसको रेगुलेट कंट्रोल कौन करता है, वो करता है, हैंडल करता है कैप्टन। सारा जो काम होता है वो हैंडल कौन करता है, कैप्टन। उसी तरह जो डायरेक्टर है ये काम ऑर्गेनाइज ऑर्गेनाइजेशन जो होती है ऑर्गेनाइजेशन, उसमें सारे जो काम होते हैं, संगठन जिसको बोलते हैं हम हिंदी में, उसके जो सारे काम हैं मैनेजर के काम, वो कौन हैंडल करता है, डायरेक्टर करता है। यानी इसका सही उत्तर होगा C option organisation. C option is correct answer, organisation संगठन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 24 number question, three of the following four are alike in a certain way and hence form a group which is one that does not belong to the group. यानी चार में से एक हमें अलग दिया गया है, वो ही हमें फाइंड करना है। सबसे पहले देखिए सिस्टर, चाइल्ड, अंकल और कज़न। अगर हम कज़न, अंकल और सिस्टर को देखें, ये एक रिलेशनशिप बताते हैं हमें, रिलेशनशिप चाहे वो सिस्टर का रिलेशन हो, चाहे वो अंकल का रिलेशन हो या फिर कज़न का रिलेशन हो, ये हमें बताते हैं रिश्ता। ये हमें क्या बताते हैं, रिश्ता, किसी प्रकार का भी रिश्ता बताते हैं। बट जो चाइल्ड है वो हमें किसी प्रकार का कोई रिश्ता नहीं बताता। यानी इस क्वेश्चन का डायरेक्ट हमारे पास आंसर क्या आ चुका है, child, B option is correct answer. Next question देखिए 25 number question, Sachin is sitting to the immediate left of Meena but not next of Bharti. यानी सबसे पहले तो आप पर्सन देखिए कितने हमारे पास, फोर पर्सन हैं। फोर पर्सन को अरेंज करने के लिए हम फोर जो पर्सन है उनको सेटल कर देंगे। सबसे पहले देखिए Sachin is sitting to the immediate left of Meena, यानी सचिन जो है वो इमीडिएट लेफ्ट है मीना से। अगर मीना को हम यहाँ पे मान लें तो हमारे पास सचिन कहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा। सचिन जो है वो इमीडिएट लेफ्ट है किससे, मीना से, क्योंकि ये सारे के सारे जो हैं वो किस पर फोकस कर रहे हैं, यानी किस तरफ देख रहे हैं, ये जो हमारा सेंटर है उस तरफ से फेस कर रहे हैं, इसीलिए से जो हमारे पास सचिन है इसके लेफ्ट में आ जाएगा। और नेक्स्ट कहा गया है नॉट नेक्स्ट टू भारती, यानी नेक्स्ट भारती के नहीं है, यानी भारती यहाँ पे नहीं आ सकती, एक ही पोजीशन बची है भारती के लिए, वो बची है हमारे पास ये वाली। और भारती के बिना और एक पर्सन है हमारे पास, वो दिया गया Praveen. Praveen is sitting to the right of Bharti, इसका इसकी तरफ फेस होने की वजह से इसका राइट इस तरफ बनेगा और इसका राइट पे प्रवीण बैठा है, यानी प्रवीण आ जाएगा हमारे पास यहाँ पे। और नेक्स्ट बताया गया हमें if the four person friends are sitting in a circle who is sitting to the immediate right of Meena. Meena के इमीडिएट राइट कौन बैठा है, मीना का राइट इस तरफ होगा और इसके जो राइट में बैठा है कौन बैठा है, भारती। यानी इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा B option Bharti. Bharti is correct answer जो हमें बी ऑप्शन में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 26 नंबर क्वेश्चन, रूपा और सरोज जो हैं ये एक सेमिनार को अटेंड करते हैं, करना चाहते हैं 9 से लेकर 5 बजे तक का। यानी दो गर्ल्स हैं जिनका नाम है, एक नाम तो है रूपा और एक है सरोज। इन दोनों के द्वारा डिसाइड किया जाता है ये एक ऑर्गेनाइजेशन जो है उसका सेमिनार अटेंड करेंगी 9 से लेकर 9 AM से लेकर 5 PM तक का। ये जो सेमिनार होगा ये फ्राइडे को होगा, शुक्रवार को होगा, फ्राइडे को होगा। और नेक्स्ट बताया गया है सरोज जो है, सरोज के बारे में हमें एक कंडीशन बताई गई है, Saroj can not leave till after her lunch break which begins 1:30 PM। यानी सरोज जो है वो उस समय तक नहीं जा सकती जब तक उसका जो लंच ब्रेक है वो ख़त्म नहीं हो जाता, जो कि 1:30 पे स्टार्ट होगा, 1:30 PM पे स्टार्ट होगा, बिगन्स होगा। और हमें नेक्स्ट बताया गया है रूपा इज़ फ्री, रूपा जो है, Rupa is free after her meeting which begins at noon. यानी जो रूपा है वो अपनी मीटिंग से फ्री हो जाएगी, जो कि नून का मतलब क्या होता है 12 PM, यानी दोपहर के जब 12 बजते हैं उसके लिए हम एक वर्ड यूज़ करते हैं दैट इज़ नून। इसी तरह ये बताया गया है 12 बजे, 12 PM, इस पे इसकी जो मीटिंग है वो स्टार्ट होती है। हमें इन दोनों के बारे में ये नहीं बताया गया कि सरोज का जो लंच ब्रेक होगा वो ख़त्म कब होगा, एंड कब होगा। इसी तरह रूपा जो है इसकी जो मीटिंग है 12 बजे स्टार्ट होती है, बट हमें नहीं बताया बताया गया कि ख़त्म कब होती है। यानी हम ये फाइंड नहीं कर सकते कि रूपा और सरोज के द्वारा कितने समय के लिए इस सेमिनार को अटेंड किया गया। यानी इस क्वेश्चन का सही उत्तर बनेगा D option, can not be determined, क्योंकि इनके द्वारा ये बताया गया कि स्टार्ट होगा दोनों के द्वारा, एक का जो लंच ब्रेक है वो स्टार्ट होगा डेढ़ बजे, एक की मीटिंग स्टार्ट होगी बारह बजे, बट ये नहीं बताया गया इन दोनों की लंच ब्रेक और मीटिंग कब समाप्त होगी, कब खत्म होगी, इसलिए हम ये नहीं पता कर सकते, कैन नॉट बी डिटरमाइंड। इनका जो टाइम होगा सेमिनार का वो हम नहीं पता कर सकते। इसका सही उत्तर है D option, can not be determined. Next question देखिए सत्ताईस नंबर क्वेश्चन, इसमें हमें सभी के जो कोड हैं वो दिए गए हैं। इस कोड के अकॉर्डिंग स्ट्रॉन्ग को हम किस प्रकार से लिखेंगे। सबसे पहले देखिए आप एस का कोड क्या दिया गया है थ्री, टी का कोड है हमारे पास सिक्स, इसी तरह आर का कोड किया दिया गया है हमें फोर, ओ का कोड हमें टू दिया गया है, एन एन का कोड हमें दिया गया है फाइव और जी का हमें वन दिया गया है। तीन सौ चौंसठ दो सौ इक्यावन, तीन सौ चौंसठ दो सौ इक्यावन वो हमें दिया गया है सी ऑप्शन में। C option is correct answer. इसमें एक दिया गया है तीन सौ चौंसठ और दो सौ इक्यावन, जो कि इस अकॉर्डिंग होगा, इसका स्ट्रॉन्ग का कोड होगा। यानी इस क्वेश्चन का सही उत्तर है सी ऑप्शन तीन सौ चौंसठ दो सौ इक्यावन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अट्ठाईस number question, the positions of how many digits in the number, यानी इनको अरेंज करने के बाद, रीअरेंज करने के बाद असेंडिंग ऑर्डर में हमें पूछा गया है कितने डिजिट एज इट इज रहेंगे, इनकी पोजीशंस चेंज नहीं होगी, ये पूछा गया है। सबसे पहले देखिए इनमें सबसे जो छोटा डिजिट है वो कौन सा दिया गया है वन, इससे बड़ा कौन सा डिजिट है थ्री है हमारे पास, थ्री के बाद फोर, फोर के बाद फाइव, फाइव के बाद सिक्स, सिक्स के बाद सेवन, सेवन के बाद एट। इसमें आप कॉमन देख सकते हो थ्री, थ्री के बाद हमारे पास जो कॉमन है वो है सिक्स, एट सेवन कॉमन नहीं है, यानी दो डिजिट जो हैं वो क्या हैं कॉमन रहेंगे जब हम इसको असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करेंगे। यानी इस क्वेश्चन का हमारे पास जो सही उत्तर बनेगा वो कौन सा बनेगा, सी ऑप्शन टू। टू जो होगा वो बिल्कुल इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा जो हमें सी ऑप्शन में दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए उनतीस number question, as as son B is married with C, यानी एक का ए का सन है जिसका नाम है बी, इसकी शादी हुई है किसके साथ, सी के साथ। एज सन बी, यानी बी जो है वो सन है, इसकी मैरिड हुई है किसके साथ, सी के साथ, सी क्या होगी इसकी वाइफ। इसी तरह whose sister of D is married to E, यानी सी की सिस्टर है किसका नाम है डी, और इसकी मैरिड हुई है यानी इसकी शादी हुई हुई है किसके साथ, ई के साथ। ये इसका हस्बैंड हो गया क्योंकि ये डी जो है वो सी के क्या है, सिस्टर है। उसके बाद द ब्रदर ऑफ बी, यानी जो हमारे पास ई जो है और बी जो है ये दोनों एक दूसरे के क्या हैं, ब्रदर हैं, भाई हैं। यानी यहाँ पे हमारे हमें ये पता चल गया बी और ई जो हैं ये क्या हैं, दोनों ब्रदर हैं, और सी और डी क्या हैं, दोनों बहनें हैं, सिस्टर्स हैं। हमें पूछा गया है how is D related to A, यानी डी जो है वो ए से किस प्रकार से एसोसिएट होगा। यहाँ पे आप देख सकते हो ये क्या होगी इसकी डॉटर इन लॉ, यानी इस क्वेश्चन का जो सही उत्तर होगा वो क्या होगा, B option daughter in law. इस क्वेश्चन का सही उत्तर है B option daughter in law. Next question देखिए तीस नंबर क्वेश्चन हमें पूछा गया है इस क्वेश्चन मार्क प्लेस पे क्या आएगा, which of the following options would replace the question mark in the given series, यानी इस सीरीज में हमें पूछा गया है इस क्वेश्चन मार्क प्लेस पे क्या आएगा। सबसे पहले तो आप देखिए ए से लेके हमें जाना है जी तक का। ए का कोड क्या होता है वन, जी का होता है सेवन, इसी तरह एम का होता है थर्टीन तेरह, इसी तरह एस का कोड क्या होता है नाइनटीन। इसमें कितना ऐड किया, छः ऐड किया, इसमें कितना ऐड किया, छः ऐड किया, इसमें भी क्या ऐड किया, छः ऐड किया, यानी एस का कोड क्या होता है नाइनटीन। नेक्स्ट कोड कितना होगा, छः ऐड करने के बाद पच्चीस होगा, पच्चीस का जो डिजिट आएगा हमारे पास वो क्या आएगा, वाई। यानी हमारे पास जो पहला डिजिट है हमारे पास वो कितना आ चुका है, वाई आ चुका है। जेड वाले दोनों जो ऑप्शंस हैं वो एलिमिनेट हो चुके हैं। उसके बाद नेक्स्ट देखिए दो सौ दस से लेके जाना है हमें दो सौ तक, कितना माइनस करेंगे दस, इसी तरह एक सौ अस्सी तक जाना है माइनस बीस करेंगे, इसी तरह एक सौ अस्सी में से माइनस तीस करेंगे हमारे पास एक सौ पचास आ जाएगा। इसी तरह माइनस करेंगे माइनस चालीस, हमें वैल्यू कितनी मिल जाएगी एक सौ दस, वाई एक सौ दस जो नेक्स्ट वाला ऑप्शन है हमारा वो भी एलिमिनेट हो गया, यानी वाई एक सौ दस यू. इस क्वेश्चन का सही उत्तर है डी ऑप्शन, वाई एक सौ दस यू जो है वो इस क्वेश्चन का बिल्कुल एग्जैक्ट और सही उत्तर होगा, जो कि हमें डी ऑप्शन में दिया गया है। इसका सही उत्तर है डी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इकतीस number question, out of thirty eight families in a housing society, five subscribe to Hindi newspaper alone, twelve subscribe to both Hindi and English newspaper, find the number of English newspaper subscribers. यानी थर्टी एट फैमिलीज हैं एक हाउसिंग सोसाइटी में, हमें बताया गया है पाँच के द्वारा सब्सक्राइब किया गया हिंदी का न्यूज़पेपर और बारह के द्वारा सब्सक्राइब किया गया हिंदी और इंग्लिश दोनों का, और हमें पूछा गया है इंग्लिश का जो न्यूज़पेपर है वो कितने लोगों के द्वारा सब्सक्राइब किया गया। सबसे पहले तो इस प्रकार के क्वेश्चन को करने के लिए आपको वेन डायग्राम बना देनी है। वेन डायग्राम में सबसे पहले बताया गया है हिंदी न्यूज़पेपर वाले, सबसे पहले यहाँ पे आप लिखिए हिंदी, यहाँ पे लिख लिया आप इंग्लिश न्यूज़पेपर, इंग्लिश न्यूज़पेपर, और पांच जो है हमारे पास वो हिंदी वाले हैं, और कॉमन क्या है, कितने हैं हमारे पास बारह कॉमन है, और हमें पूछा गया है बाकी जो बचे हैं हमारे पास वो कितने हैं, थर्टी एट टोटल हैं, इसमें पाँच जो हैं वो हैं हिंदी वाले, तो हमारे पास जो बाकी तैंतीस होंगे वो किसके होंगे, इंग्लिश वाले। यानी इस क्वेश्चन का हमारे पास डायरेक्ट आंसर कौन सा बन चुका है, तैंतीस। तैंतीस जो हैं वो इंग्लिश वाले होंगे, पाँच हिंदी वाले होंगे, बारह जो हैं वो इन, इन दोनों के कॉमन हैं, यानी हिंदी वाले भी हैं वो इंग्लिश वाले भी हैं, दोनों कॉमन होने की वजह से बारह हम बीच में लिखेंगे, यानी तैंतीस इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही उत्तर होगा, जो कि हमें बिल्कुल डी ऑप्शन में दिया गया है। इसका सही उत्तर है डी ऑप्शन थर्टीन तैंतीस।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बत्तीस number question, in an exam A B C and D each score different marks, यानी एक एग्जाम में चार पर्सन हैं, इनके द्वारा डिफरेंट स्कोर्स जो हैं वो हासिल किए जाते हैं, रिसीव किए जाते हैं। हमें पूछा गया है इसमें जो मैक्सिमम मार्क्स हैं यानी सबसे ज़्यादा जो हाईएस्ट मार्क्स रिसीव किए गए हैं वो किसके द्वारा किए गए हैं। सबसे पहले तो आप देखिए बी के द्वारा मोर जो मार्क्स हैं वो रिसीव किए गए सी और डी से, यानी बी के द्वारा ज़्यादा मार्क्स रिसीव किए गए सी और डी से। No one is scored less than A, यानी जो ए है इसे कम स्कोर किसी के द्वारा भी हासिल नहीं किए गए, अचीव नहीं किए गए, यानी हम ये कह सकते हैं कि ए के द्वारा सबसे कम स्कोर हासिल किए गए, ए के द्वारा सबसे लो लोएस्ट। हमें पूछा गया है मैक्सिमम मार्क्स यानी हाईएस्ट मार्क्स किसके द्वारा रिसीव किए गए, तो हमारा जो आंसर बनेगा डायरेक्ट वो कौन सा बन जाएगा, बी, क्योंकि बी के जो हैं मार्क्स वो सी और डी से भी ज़्यादा हैं, ए के सबसे लो होने की वजह से ये हाईएस्ट नहीं हो सकता। यानी इस क्वेश्चन का डायरेक्ट हमारे पास आंसर कौन सा बन चुका है, ए ऑप्शन बी। बी के जो मार्क्स हैं वो सबसे ज़्यादा हैं, इसका सही उत्तर है हमारे पास A option B. Next question देखिए तैंतीस नंबर क्वेश्चन, एक साइलोजिज्म का क्वेश्चन भी जो है वो इसमें इंक्लूड किया गया है, क्योंकि कम से कम एक से दो क्वेश्चन जो हैं वो साइलोजिज्म में के भी आते हैं इस Intelligence Bureau के एग्जाम में। सबसे पहले देखिए स्टेटमेंट्स हमें तीन स्टेटमेंट्स दी गई हैं, तीन कंक्लूजन दिए गए हैं, इनको हमें सॉल्व करना है। सबसे पहले देखिए ऑल रूम्स आर वायर्स। सबसे पहले तो आप एक सर्कल बनाइए रूम्स वाला। रूम्स वाला सर्कल बनाने के बाद आपको नेक्स्ट सर्कल बनाना है किसका, वायर्स का। ये हमारे पास क्या आ चुका है, वायर्स आ चुका है। नेक्स्ट हमारे पास ऑल वायर्स आर रोड्स, यानी वायर्स के वायर के ऊपर कौन सा सर्कल बनेगा हमारे पास, रोड्स, क्योंकि सारे के सारे जो वायर्स हैं वो रोड के अंदर आते हैं। यहाँ पे हमारे पास रोड्स आ चुके हैं। ऑल रोड्स आर कार्स, यानी सारे के सारे जो रोड्स हैं वो किसके अधीन आएंगे, अंडर आएंगे किसके, कार्स के। यानी सबसे बड़ा जो सर्कल बनेगा वो किसका बनेगा, कार्स का बनेगा। सबसे पहला कंक्लूजन दिया गया है सम कार्स आर रूम्स, यानी कुछ कार्स जो हैं वो क्या है, रूम। यहाँ पे आप देख सकते हो ये सारा पार्ट जो है वो कुछ पार्ट है कार्स का जो कि क्या है हमारे पास रूम्स है, यानी पहला कंक्लूजन बिल्कुल सही दिया गया है। Some roads are rooms, some roads are rooms, यानी सम रोड्स आर रूम्स, यानी रोड का छोटा सा पार्ट, यही वाला पार्ट जो है वो किसको डिनोट करते हैं, रूम को डिनोट करते हैं, जो कि रोड का छोटा सा पार्ट है। ये भी बिल्कुल सही दिया गया है। थर्ड दिया गया है some cars are wires, some cars are wires, यानी वायर्स में ये सभी आ जाएंगे जिसमें रोड्स भी आ जाएगा। ये वायर वाला पार्ट जो है वो कार्स का कुछ पार्ट है, ये भी बिल्कुल सही है। यानी इस क्वेश्चन का सही उत्तर बनेगा हमारे पास डी ऑप्शन, ऑल वन सेकंड और थर्ड, तीनों के तीनों जो कंक्लूजन है वो बिल्कुल सही दिए गए हैं। इसका सही उत्तर है D option, all first second third follow.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए चौंतीस नंबर क्वेश्चन, इसमें पूछा गया है, इस प्रकार का क्वेश्चन हम पहले भी कर चुके हैं। अकॉर्डिंग टू अ सर्वे, यानी एक सर्वे किया जाता है जिसमें सत्तर परसेंट लोगों के पास कार्स हैं, पचहत्तर परसेंट लोगों के पास टीवीज़ हैं और पचपन परसेंट लोगों के पास क्या है, दोनों। यानी ये बन गया हमारे पास वेन डायग्राम, यहाँ पे सत्तर, यहाँ पे पचहत्तर, यहाँ पे पचपन आ जाएगा। दोनों का जो कॉमन है ये डिनोट करता है कार्स को, ये डिनोट करता है टीवीज़ को, ये दोनों को डिनोट करता है, यानी कॉमन एरिया को डिनोट करता है। कितने लोगों के पास, कितने परसेंट लोगों के पास टीवी या फिर कार नहीं है, ये पूछा गया है। सत्तर प्लस पचहत्तर माइनस पचपन, टोटल हमारे पास कितने होते हैं, हंड्रेड परसेंट, ये आ चुके हैं नब्बे प्रतिशत। हंड्रेड में से माइनस करेंगे, हंड्रेड में से माइनस करेंगे नब्बे प्रतिशत, तो हमारे पास दस परसेंट लोग वो हैं जिनके पास ना तो कार्स है, ना तो टीवी है, ना कि ना ही दोनों है। यानी इस क्वेश्चन का सही उत्तर बनेगा सी ऑप्शन दस percent. C option is correct answer. Next question देखिए पैंतीस नंबर क्वेश्चन, एक सीरीज टाइप क्वेश्चन हमें दिया गया है। इस ग्रोथ रेट को हमने अरेंज करना है, एक अरेंज करना है एक लॉजिकल वे के अकॉर्डिंग। हमें पूछा गया है इस क्वेश्चन मार्क प्लेस पे क्या आएगा। सबसे पहले देखिए तीन पॉइंट पाँच से हम कितना ऐड करिए तो हमारे पास तीन पॉइंट सात आ जाए, जीरो पॉइंट टू ऐड करना पड़ेगा। इसी तरह तीन पॉइंट सात में कितना ऐड करें, जीरो पॉइंट फोर, इसी तरह यहाँ पे जीरो पॉइंट एट, इसी तरह यहाँ पे कितना आ जाएगा वन पॉइंट सिक्स। नेक्स्ट कितना ऐड होगा थ्री पॉइंट टू, थ्री पॉइंट टू यानी six point five, three point two, five plus two seven, three plus six nine, यानी नाइन पॉइंट सेवन जो है वो इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही उत्तर होगा, जो कि हमें सी ऑप्शन में दिया गया है। नाइन पॉइंट सेवन इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही उत्तर होगा, C option is correct answer. Next question देखिए छत्तीस नंबर क्वेश्चन, एक सीरीज दी गई है, हमें पूछा गया है इस सीरीज में जो रॉन्ग नंबर है वो कौन सा दिया गया है, यही हमने फाइंड करना है कौन सा रॉन्ग नंबर हमें इस सीरीज में दिया गया है। सबसे पहले देखिए एक सौ पच्चीस से हमने जाना है एक सौ छब्बीस तक, कितना ऐड करेंगे प्लस वन, इसी तरह यहाँ पे कितना ऐड करना पड़ेगा एक सौ छब्बीस में से एक सौ चौबीस तक जाना है माइनस दो, इसी तरह यहाँ पे कितना प्लस तीन, यहाँ पे माइनस चार, यहाँ पे हमें करना है ऐड प्लस पाँच, प्लस पाँच करना था बट यहाँ पे प्लस कितना कर दिया प्लस छः कर दिया, जो कि हमें गलत दिया गया है, यानी एक सौ अट्ठाईस आना चाहिए था बट एक सौ उनतीस यूज यूज़ किया गया है। इसका डायरेक्ट आंसर हमारे पास कितना बन चुका है डी ऑप्शन एक सौ उनतीस, एक सौ उनतीस D option is correct answer, क्योंकि यहाँ पे छः ऐड करने की बजाय हमें ऐड करना था पाँच, जो कि एक सौ अट्ठाईस आना चाहिए था, बट इनके द्वारा एक सौ उनतीस यहाँ पे लिखा गया है, जो कि छः ऐड करने के बाद आता है। इसका सही उत्तर है डी ऑप्शन एक सौ उनतीस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सैंतीस नंबर क्वेश्चन, इसमें बोला गया है जिस प्रकार से साइंस लेबोरेटरी से एसोसिएट है उसी अकॉर्डिंग एस्ट्रोनॉमी किस चीज़ से एसोसिएट होगी। साइंस जिस प्रकार से लेबोरेटरी से एसोसिएट है उसी प्रकार एस्ट्रोनॉमी स्पेस से एसोसिएट होगी। इसका सही उत्तर है सी ऑप्शन स्पेस यानी अंतरिक्ष। इसका सही उत्तर है सी ऑप्शन स्पेस।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए अठतीस number question, if F is the brother of A, यानी एफ जो है ये क्या है, ब्रदर है किसका, ए का। F is the brother of A, C is the daughter of A, C जो है वो क्या है, डॉटर है ए की। K is the sister of F, K जो है वो किसकी सिस्टर है, एफ की। K is the sister of F. G is the brother of C, G is the brother of C. हमें पूछा गया है then who is the uncle of G, यानी जी जो है इसका अंकल कौन होगा। हमें इसका जो जेंडर है वो डिफाइन नहीं है और हमें पता है ये जो डिनोट करता है माइनस, ये फीमेल को डिनोट करता है, ये करता है मेल को। यानी हमें पूछा गया अंकल कौन होगा जी का, हमें पता चल चुका है कौन सा है एफ। एफ जो जेंडर है मेल होने की वजह से ये क्या आ चुका है हमारे पास, वो आ चुका है अंकल। अंकल के बजाय अगर ये यहाँ पे हमें पूछते आंट कौन बनी, उसका आंसर होता के, बट इनके द्वारा पूछा गया है अंकल, तो अब हमारा जो इस क्वेश्चन का आंसर सही बनेगा वो बनेगा ए ऑप्शन एफ। एफ जो है वो अंकल होगा यानी चाचा होगा या फिर मामा होगा किसका, जी का। इसका सही उत्तर है A option F. Next question देखिए thirty ninth number question, उनतालीस number question, if the price of potatoes is increased first by twenty percent, यानी पोटैटोज का जो प्राइस है वो इंक्रीज होता है बीस प्रतिशत पहली बार, दूसरी बार इंक्रीज होता है चालीस प्रतिशत। हमें पूछा गया है जो फाइनल में प्राइस होगा वो कितना होगा अगर ओरिजिनल प्राइस है पच्चीस रुपये प्रति किलोग्राम। ओरिजिनल प्राइस सबसे पहले लिखिए आप, ओरिजिनल प्राइस कितने पैसे हैं हमारे पास, ओरिजिनल प्राइस पच्चीस रुपये प्रति किलो। उसके बाद पहला जो इंक्रीमेंट हुआ वो कितने प्रतिशत का हुआ, बीस प्रतिशत का। बीस प्रतिशत का इंक्रीमेंट होने की वजह से पच्चीस का बीस प्रतिशत कितना आ चुका है हमारे पास, पाँच। पाँच में जब हम पच्चीस ऐड करेंगे तो हमारे पास नंबर कितना आ चुका है, पच्चीस प्लस पाँच तीस, यानी पहली बार इसका जो प्राइस है वो कितना आ चुका है, तीस। इसी तरह हम सेकंड केस में भी करेंगे। सेकंड केस में क्या करना है, हमें चालीस प्रतिशत इंक्रीज करना है। फोर्टी परसेंट क्या करेंगे, इंक्रीज करेंगे। फोर्टी परसेंट कितना निकलेगा हमारे पास, तीन चौके बारह, यानी बारह प्लस तीस। ये वैल्यू हमारे पास कितनी आ चुकी है, वो आ चुकी है बयालीस। बयालीस जो है वो है फाइनल प्राइस दो बार प्राइस इंक्रीज करने के बाद। यही पूछा गया है प्राइस कितना बन जाएगा। इसका सही उत्तर है B option forty two is correct. I hope आप सभी को ये क्वेश्चन भी सही समझ आया होगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये बार बार रिपीट होता है, याद रखिए। फोर्टी टू यानी B option is correct answer. Next question देखिए फोर्टियथ नंबर क्वेश्चन, चालीस नंबर क्वेश्चन। एक मंकी है जो कि एक स्लिपरी पोल पर चढ़ने का प्रयास करता है, trying to climb a slippery pole of ग्यारह मीटर हाइट। यानी एक मान लो ये खंबा है, ये पोल है एक, और इसकी जो लेंथ है वो कितनी दी गई है, ग्यारह मीटर की, और इसके द्वारा पहले अटेम्प्ट में तीन मीटर जो है वो क्लाइंब किया जाता है और स्लिप डाउन करता है एक मीटर, यानी एक एक अटैम्प्ट में यानी वन अटैम्प्ट में इसके द्वारा कितने मीटर का जो इस खंबे को पार किया जाता है वो कितने मीटर का किया जाता है, तीन माइनस एक यानी दो मीटर का। दो मीटर का खंबा जो है इसके द्वारा इस खंबे को पार किया जाता है, क्लाइंब किया जाता है दो मीटर वन अटैम्प्ट में। इसी तरह हमने टोटल जो खंबा है वो है ग्यारह मीटर का, इसमें कितने अटैम्प्ट लगेंगे ये पूछा गया है। सबसे पहले तो इस प्रकार के क्वेश्चन को करने के लिए आपको क्या करना है, इसके नज़दीक वैल्यू वैल्यू जो है वो आपको ढूंढनी है। वो कितनी है हमारे पास, वो है चार को मल्टीप्लाई करेंगे जब हम, वो कितना आ जाएगा एट मीटर। एट मीटर सबसे पहले हम निकालेंगे, पीछे जो बच चुका है वो कितना बच चुका है तीन मीटर, और इसके टोटल अटैम्प्ट कितने हो चुके हैं, चार अटैम्प्ट पहले हो चुके हैं। इसके बाद जो पांचवा अटैम्प्ट होगा यानी लास्ट अटैम्प्ट जो होगा पांचवा अटैम्प्ट, इसमें इसके द्वारा जो तीन मीटर बचा हुआ है इसको भी पार कर दिया जाएगा। यानी सब सबसे पहले तो मान लीजिए यहाँ पे आठ मीटर पहुँच गया, उसके बाद जब ये चार अटैम्प्ट में यहाँ तक पहुँचा है उसके बाद पाँचवें अटैम्प्ट में क्या होगा, ये ग्यारह का ग्यारह यानी तीन मीटर और छलांग लगाएगा और यहाँ पे ग्यारह मीटर पर पहुँच जाएगा। यानी पाँचवें अटैम्प्ट पे ये अपने इस खंबे के शिखर पे पहुंच जाएगा। यही पूछा गया है टोटल कितने अटैम्प्ट लगेंगे। इस क्वेश्चन का सही उत्तर दिया गया है बी ऑप्शन फाइव अटैम्प्ट। पांच अटैम्प्ट में इस खंबे को पार कर दिया जाएगा इस मंकी के द्वारा। इसका सही उत्तर है बी ऑप्शन फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए इकतालीस number question, in a class of thirty five children Amiya's rank is sixth from the top. यानी एक पैंतीस बच्चों की क्लास है जिसमें एमिया का जो रैंक है वो है सिक्स्थ टॉप से, यानी ये मान लीजिए आप एक लाइन है टॉप से, और इसमें एमिया का जो रैंक है वो क्या है, एमिया का जो रैंक है वो है सिक्स्थ, सिक्स्थ है टॉप से। Annie is a seventh rank below Amiya, यानी जो हमारे पास एनी का रैंक है वो कितना है, सेवन रैंक बिलो है एमिया के रैंक से, यानी इसका रैंक नीचे होगा। यहाँ पे मान लो इसका रैंक है एनी का रैंक का, और हमें पता है सात रैंक नीचे है, यानी इसका रैंक कितना कितना होगा, सात प्लस छः यानी थर्टीन था। थर्टीन्थ रैंक जो है वो किसका आ चुका है, एनी का आ चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हो एनी का रैंक थर्टीन्थ आ चुका है। और पूछा गया है इसमें एनी का जो रैंक है बॉटम से वो पूछा गया है। टोटल जो चिल्ड्रन है हमारे पास वो कितने हैं, पैंतीस, और नीचे इसके कितने पर्सन होंगे, इसके नीचे कितने पर्सन होंगे, वो होंगे हमारे पास बारह, क्योंकि थर्टीन्थ रैंक इसका है इसलिए हमें माइनस कर देने हैं बारह। बारह माइनस करेंगे तो हमें वैल्यू मिलेगी ट्वेंटी थ्री। ट्वेंटी थ्री रैंक इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही उत्तर होगा जो कि हमें डी ऑप्शन में दिया गया है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हमारे पास D option twenty third. Next question देखिए बयालीस number question, on January twelve nineteen eighty it was a Sunday, यानी बारह जनवरी उन्नीस सौ अस्सी को क्या है हमारे पास सैटरडे है।
इसी तरह हमें पूछा गया है 12 जनवरी उन्नीस सौ उनासी ईस्वी को क्या होगा। 12 जनवरी उन्नीस सौ उनासी को क्या होगा, इससे एक दिन पहले होगा, यानी इसमें कोई भी लीप ईयर यूज़ नहीं किया गया क्योंकि 1980 लीप ईयर जरूर है बट इसमें हमने फेब का मंथ यूज़ नहीं किया क्योंकि फेब में ही इंक्रीज़ होता है एक दिन, इसलिए सैटरडे में जब हम एक डे माइनस कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा दिन कौन सा, फ्राइडे यानी शुक्रवार। शुक्रवार दिन होगा 12 जनवरी 1979 को। इस क्वेश्चन का सही उत्तर दिया गया है बी ऑप्शन फ्राइडे। इसका सही उत्तर है B option Friday. Next question देखिए 43 number question, forty third number question, find the next term of the series, यानी इस सीरीज में जो नेक्स्ट टर्म आएगी वो कौन सी आएगी। सबसे पहले देखिए इसमें बी से हमने जाना है ई तक का, बी सी डी छोड़ के ई आ गया हमारे पास, एम के बाद एन छोड़ा हमारे पास ओ आ चुका है, ओ के बाद पी छोड़ा क्यू आ चुका है। इसी तरह ई के बाद एफ जी छोड़ा हमारे पास एच आ चुका है, ओ के बाद पी छोड़ा क्यू आ चुका है, क्यू के बाद आर छोड़ा एस आ चुका है। इसी तरह हमारे पास एच क्यू एस है। इसी तरह हम जब इसमें ऐड करेंगे एच आई जे ऐड करेंगे हमारे पास डिजिट कौन सा आएगा, के आएगा, क्यू के बाद आर छोड़ा एस आ गया। इसी तरह एस में टी जोड़ा तो हमारे पास यू आ गया, के एस यू, के एस यू इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही उत्तर होगा जो कि हमें बी ऑप्शन में दिया गया है। इसका सही उत्तर है B option K S U is correct answer, B option is correct answer. Next question देखिए चौंतालीस number question, forty fourth number question, हमें पूछा गया है इस सीरीज में जो रॉन्ग नंबर दिया गया है वो ढूंढना है हमें कौन सा दिया गया है। सबसे पहले देखिए 4 से लेके जाना है 10 तक का, प्लस छः करेंगे, 10 से 22 तक जाना है प्लस बारह करेंगे, इसी तरह यहाँ पे प्लस चौबीस करेंगे यानी छः बारह चौबीस, नेक्स्ट कितना करेंगे फोर्टी एट, नेक्स्ट कितना करेंगे नाइन्टी सिक्स, नेक्स्ट कितना करेंगे हम हमारे पास नौ दूना अट्ठारह, एक सौ अस्सी यानी एक सौ बानवे, नेक्स्ट ऐड करेंगे एक सौ बानवे। यहाँ पे हमें पूछा गया इसमें रॉन्ग डिजिट कौन सा दिया गया है। छियालीस में जब हम ऐड करेंगे फोर्टी एट यानी जब हम छियालीस में ऐड करेंगे फोर्टी एट, छः और आठ चौदह, एक रिमाइंडर चार और चार आठ, आठ और एक नौ, यानी चौरानवे आना चाहिए था इस नाइन्टी सिक्स प्लेस पे, तो ही हमारा इस सीरीज़ को सही माना जा जाता था। यानी इस क्वेश्चन का सही उत्तर बनेगा हमारे पास सी ऑप्शन 96। 96 जो है वो इस सीरीज़ में हमें रॉन्ग दिया गया है। इस 96 की जगह पे हमारे पास यूज़ करना था 94, क्योंकि इनके द्वारा पूछा गया है रॉन्ग नंबर कौन सा दिया गया है। इसका सही उत्तर है सी ऑप्शन 96। आई होप आप सभी को ये क्वेश्चन भी क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 45 number question, for a certain month the dates of the three of the Sundays are even numbers, what would be the day of 15 of that month. यानी एक महीने के जो संडेज हैं वो इवन डेट को आते हैं। यानी सबसे पहले तो मान लीजिए हमारे पास संडेज जो आएंगे वो इवन डेट को किस किस डेट को आएंगे। सबसे पहले तो 2 तारीख को आएगा, उसके बाद नेक्स्ट जो संडे होगा वो किस तारीख को आएगा, 9 को। इसी तरह 16 को, सात सात दिन बाद आता है, 16, 23 और 30।
ये सभी संडे वाले दिन हैं। इसमें तीन जो हैं वो इवन नंबर वाले होने चाहिए, दो, सोलह और तीस। ये तीनों के तीनों क्या हो गए, इवन नंबर्स हो गए जिस दिन संडे दिया गया है। ये दोनों क्या हो चुके हैं हमारे पास, ऑर्डर दे दिए गए हैं। और हमें पूछा गया है इस सेम मंथ में पंद्रह तारीख को कौन सा दिन होगा। अगर बात करें हम सोलह तारीख को कौन सा दिन है हमारे पास, संडे। इसी तरह पंद्रह तारीख को एक दिन पहले होगा, यानी संडे से पहले कौन सा दिन होगा, सैटरडे। यानी डायरेक्ट हमारे पास इस क्वेश्चन का जो राइट उत्तर आ गया वो कौन सा आ चुका है, Saturday. C option is correct answer, Saturday होगा इस पंद्रह तारीख को। इसका सही उत्तर है C option Saturday. I hope आप सभी को ये क्वेश्चन भी क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास 46 से लेकर 48 नंबर क्वेश्चन तक हमें एक पजल टाइप क्वेश्चन दिया गया है। इसमें हमने तीन क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, 46, 47 और 48। तीन क्वेश्चन हमने इस पजल टाइप क्वेश्चन से अटेम्प्ट करने हैं। सबसे पहले तो देखिए सात लोग हैं जिनके नाम हमें यहाँ पे दिए गए हैं, हरीश, समीर, नीलेश, शैलाजा, निकिता, लक्ष्मण और सुजाता। इनके द्वारा इंटरव्यू कंडक्ट किया जाता है ट्रेनिंग ऑफिसर्स का डिफरेंट पैनल में, एक से लेकर सात तक, डिफरेंट कंपनीज में ए से लेकर जी तक। ये हमें कंपनीज दी गई हैं। सबसे पहले इस प्रकार के क्वेश्चन को करने के लिए हमें अब तक यहाँ तक हमें तीन चीज़ें पता चली हैं इस यहाँ से स्टार्टिंग से लेकर। सबसे पहले तो पर्सन दिए गए हैं, उनके नाम दिए गए हैं। सबसे पहले लिखिए आप नेम, इनके नाम लिखने के बाद उसके बाद सेकंड हमें दिया गया है इनके पैनल्स, यानी इनके सेकंड लिखिए आप पैनल्स, जिस पैनल में इनके द्वारा इंटरव्यू जो है वो कंडक्ट किया जाता है। थर्ड में लिखना है आपको कंपनी, कौन सी कंपनी के लिए आप इंटरव्यू दे रहे हो ये लिखना है। और फोर्थ में आपको लिखना है नेगेटिव, यानी मान लो कोई आपको नेगेटिव स्टेटमेंट दी गई है तो आप यहाँ पे डिनोट कर लोगे। इस प्रकार से आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना है। सबसे पहले तो हमें यहाँ से क्वेश्चन स्टार्ट होता है, Nilesh is interviewed by panel fourth for company A, यानी यहाँ पे हमारे पास कौन पर्सन आ चुका है, नीलेश। नीलेश का जो इंटरव्यू है वो फोर्थ पैनल में होता है। यहाँ पे आ गया हमारे पास फोर्थ पैनल और इसकी जो कंपनी है वो कौन सी कंपनी है, ए कंपनी है। Sameer is interviewed by panel third, यानी यहाँ पे आ गया हमारे पास समीर और इसका जो पैनल है वो कौन सा है, थर्ड पैनल है, तीसरा पैनल है। और इसकी कंपनी सी और डी नहीं है, सी और डी को हम लिख लेंगे यहाँ पे। नेक्स्ट दिया गया हमें Harish is interviewed for company B. Harish जो है इसकी हमें जो कंपनी है वो कौन सी दी गई है, बी कंपनी दी गई है, बट पैनल वन और टू नहीं होना चाहिए, पैनल वन और टू पैनल नहीं होना चाहिए। Nikita is interviewed by panel six for company E, यानी निकिता यहाँ पे आ गई। निकिता का जो पैनल है वो है सिक्स, छः नंबर पैनल और कंपनी कौन सी है, ई कंपनी है। Panel seventh conducts the interview for company F, यानी पैनल सेवन जो है वो किसका इंटरव्यू कंडक्ट करता है, एफ कंपनी का। यानी अगर पैनल हम सेवन्थ यहाँ पे लिख लें, पैनल सेवन्थ किसका इंटरव्यू कंडक्ट करता है, पैनल सेवन्थ कंपनी एफ का। यहाँ पे कंपनी कौन सी आ गई हमारे पास, एफ कंपनी आ चुकी है। Shailaja is interviewed by panel one. Shailaja का जो इंटरव्यू होता है वो किस पैनल में होता है, वन पैनल में। अगर बात करें हम पैनल यहाँ पे वन आ नहीं सकता तो हमने शैलाजा लिख लेना यहाँ पे।
शैलजा लिखने के बाद इसका जो पैनल है वो कौन सा है, पैनल सेवन्थ के बाद Shailaja is interviewed panel one, यहाँ पे पैनल वन आ चुका है और कंपनी इसकी सी नहीं है, सी कंपनी नहीं है। Panel two does not interview Laxman, यह पैनल सेकंड है वो लक्ष्मण का जो इंटरव्यू है वो कंडक्ट नहीं करता। यानी हमारे पास दो ही ऐसे बचे हुए हैं जहाँ पे हमने पैनल को बिठाना है, पैनल बाकी सारे हमारे पास जो हैं वो सेटल हो चुके हैं। हमें पता है यहाँ पे पैनल वन और टू नहीं आ सकता, वन ऑलरेडी सेटल हो चुका है, एक ही प्लेस बचता है हमारे पास पैनल को सेटअप करने के लिए, सेकंड को वो बचता है हमारे पास सेकंड पैनल, और हमारे पास एक ही पैनल और बचता है, वो कौन सा बचता है, वो बचता है फिफ्थ पैनल। फिफ्थ पैनल हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा। सारे के सारे जो पैनल है वो हमारे पास सही हो चुके हैं, सेटल हो चुके हैं। उसके बाद नेक्स्ट बताया गया है कि हमारे पास नेक्स्ट बताया गया है यहाँ पे सी जो है कंपनी नहीं आ सकती और यहाँ पे सी और डी दोनों नहीं आ सकते, यानी यहाँ पे सी नहीं आ सकता और यहाँ पे सी और डी दोनों नहीं आ सकते। सी डी और नेक्स्ट जो हमारे पास कौन सी कंपनी बची है वो है बची है हमारे पास जी कंपनी, तो हमारे पास जी यहाँ पे आ जाएगी। सी कंपनी यहाँ पे नहीं आ सकती तो हमारे पास डी कंपनी यहाँ पे आ जाएगी। एक ही कंपनी की जगह बची है वो बची है सी, सी कंपनी यहाँ पे आ जाएगी। और उसके बाद नेक्स्ट बताया गया है कि हमारे पास जो पैनल टू है वो लक्ष्मण का जो इंटरव्यू है कंडक्ट नहीं करता, यानी लक्ष्मण यहाँ पे नहीं आ सकता, लक्ष्मण यहाँ पे आ जाएगा। लक्ष्मण यहाँ पे आ जाएगा तो हमारे पास एक ही सीट बचती है, वो बचती है जो हमारे पास सेवन्थ पर्सन दिया गया है जिसका नाम है सुजाता। यहाँ पे हमारे पास कौन सा पर्सन आ गया, सुजाता। ये पूरी की पूरी जो पजल है वो हमारे इस आ, सारे सेटल कर दिया गया है इस बॉक्स में। सारी जो पजल है वो हम हमने इस बॉक्स में सॉल्व कर ली है। अब हम इस क्वेश्चन के इसके जो क्वेश्चन है वो अटैम्प्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन जो दिया गया है वो दिया गया है 46 नंबर क्वेश्चन, छियालीस number question, Shailaja is interviewed for which company, यानी शैलाजा के द्वारा इंटरव्यू कंडक्ट किया जाता है किस कंपनी में, ये पूछा गया है। सबसे पहले तो देखिए आप शैलाजा यहाँ पे गिवन है, शैलाजा की जो कंपनी है वो कौन सी है, डी। डी कंपनी में शैलाजा के द्वारा इंटरव्यू कंडक्ट किया जाता है, यानी इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा C option D. D company में इंटरव्यू कंडक्ट किया जाता है शैलाजा के द्वारा, इसका सही उत्तर है C option D. Next question देखिए सैंतालीस number question, panel two conducts interview for which of the following company, यानी पैनल टू के द्वारा किस कंपनी का जो इंटरव्यू है वो कंडक्ट किया जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये है पैनल टू और इसमें जो कंपनी है उसका नाम है सी, यानी इस क्वेश्चन का सही उत्तर बनेगा वो बनेगा A option C. C company जो है इसमें इंटरव्यू कंडक्ट किया जाता है इस पैनल टू में, इसका सही उत्तर है C option C. Next question देखिए अड़तालीस number question, who amongst the following is interviewed for company G, यानी कौन सी किस पर्सन की जो इंटरव्यू है वो कंपनी जी के द्वारा कंडक्ट की जाती है, ये पूछा गया है। सबसे पहले तो देखिए आप जी हमें यहाँ पे दिया गया है और यहाँ पे जो पर्सन का नाम है वो है समीर। समीर की जो इंटरव्यू है वो कंपनी जी के द्वारा कंडक्ट की जाती है, ऑर्गेनाइज की जाती है। इसका सही उत्तर बनेगा इस क्वेश्चन का वो बनेगा Sameer, B option is correct answer, यानी इस क्वेश्चन का सही उत्तर है हमारे पास B option Sameer.
आई होप आप सभी को ये क्वेश्चन सारे के सारे समझ आए होंगे। नेक्स्ट देखिए फोर्टी नाइन्थ से लेकर 51 नंबर क्वेश्चन तक हमें दिया गया है एक puzzle type question again forty ninth, fifty और 51, यानी तीन क्वेश्चन हमने इसमें से अटेम्प्ट करने हैं। सबसे पहले देखिए हमें पर्सन दिए गए हैं एम से लेके लेके यू तक, M D P K R T U, यानी टोटल कितने पर्सन है हमारे पास, सात पर्सन है। सबसे पहले तो आप सात निशान लगा लगा लीजिए ताकि हमें कोई कन्फ्यूजन ना रहे। सात, चार, पाँच, छः और सात, ये हमारे पास सात पर्सन आ चुके हैं। उसके बाद इनको हमने सेटल करना है अकॉर्डिंग टू इनकी इन्फॉर्मेशन के according. D is a second to the right of P, यानी डी जो है वो सेकंड राइट है किससे, पी से। अगर पी को हम यहाँ पे मान लें, इसके सेकंड राइट पे कौन है, डी है, डी यहाँ पे आ जाएगा ऑटोमेटिकली। नेक्स्ट देखिए who is a third to the right of K, यानी ये थर्ड राइट है के से, ये कहा गया है। जिसके बाद भी हु यूज़ किया जाए उसी की बात की जाती है, यानी D is second to the right of P और who is third to the right of K, यानी जो पी है ये कहाँ पे है, ये है थर्ड राइट ऑफ के, यानी के हमारे पास यहाँ पे आ चुका है। इसके थर्ड राइट पे कौन हो चुका है हमारे पास, पी हो चुका है। नेक्स्ट बताया गया है T is third to the right of W, यानी जो हमारे पास टी है ये थर्ड राइट है डब्ल्यू से, यानी हमारे पास अगर डब्ल्यू यहाँ पे मान लें तो इसके थर्ड राइट पे कौन है, टी है। T is third to the right of W, who is not an immediate neighbour of D, यानी जो टी है हमारे पास वो इमीडिएट नेबर नहीं हो सकता, यानी who is who is not an immediate neighbour of D, यानी जो हमारे पास हु यूज़ किया गया है वो डब्ल्यू के लिए यूज़ किया गया है, डब्ल्यू जो है वो हमारे पास यहाँ पे नहीं आ सकता और डब्ल्यू हमारे पास यहाँ पे भी नहीं आ सकता। उसके बाद नेक्स्ट बताया गया है M is a third to the left of R, M is a third to the left of R, M जो है वो है थर्ड लेफ्ट आर से। ये सारी कंडीशंस हमें बताई गई हैं। उसके बाद हमें पता है कि डब्ल्यू यहाँ पे नहीं आ सकता, डब्ल्यू यहाँ पे नहीं आ सकता, डब्ल्यू यहाँ पे नहीं आ सकता। अगर हम डब्ल्यू को यहाँ पे बिठाएंगे तो हमारे पास दो पर्सन छोड़ के हमें टी बिठाना है, यानी ये पर्सन ये पर्सन छोड़ के टी यहाँ पे नहीं आ सकता, तो हम डायरेक्ट डब्ल्यू को यहाँ बिठाएंगे। डब्ल्यू को यहाँ पे बिठाएंगे तो हमें टी की वैल्यू है जो यहाँ पे आ जाएगी, टी की जो सीटिंग है वो यहाँ पे हमारे पास आ चुकी है। उसके बाद पहली कंडीशन सही हो चुकी है हमारे पास। उसके बाद एम जो है वो है थर्ड लेफ्ट ऑफ आर, यानी अगर हम एम को जहाँ बिठा दें तो इसके थर्ड लेफ्ट पे कौन हो जाएगा, आर हो जाएगा, यानी एम को हम यहाँ पे बिठा देते हैं तो आर हम यहाँ पे बिठा बिठा देते हैं। ये पूरी की पूरी पजल हमारे पास सॉल्व हो चुकी है सारी कंडीशंस के अकॉर्डिंग, जिस प्रकार से इनके द्वारा सारी कंडीशंस बताई गई हैं। ये सारी की जो सारी पजल है वो हमने सॉल्व कर लिया अकॉर्डिंग टू these information जो कि इनके द्वारा बताई गई थी। अब इसके जो क्वेश्चंस हैं वो हम सॉल्व करते हैं जो कि इनके द्वारा बताए गए हैं, जो क्वेश्चंस इनके द्वारा पूछे गए हैं। सबसे पहले देखिए फोर्टी नाइन्थ नंबर क्वेश्चन देखिए जो इस पजल से पूछा गया है, who is sitting second to the right of T, यानी टी जो है वो हमें यहाँ पे दिया गया है, इसके सेकंड राइट पे कौन बैठा है, टी के सेकंड राइट पे, इसका जो फेस है इसकी तरफ होने की वजह से इसका राइट इस तरफ बनेगा, इसके सेकंड राइट पे कौन बैठा है, वो बैठा है एम। यानी इस क्वेश्चन का हमारे पास डायरेक्ट आंसर कौन सा बनेगा, सी ऑप्शन एम। इस क्वेश्चन का सही उत्तर जो है वो कौन सा है हमारे पास, C option M. I hope आप सभी को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, इसका सही उत्तर है सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पचास number question, in which of the following pairs the second person is sitting to the immediate right of the first person, यानी इस पेयर्स के अकॉर्डिंग पूछा गया है सेकंड पर्सन जो है वो इमीडिएट राइट होना चाहिए पहले पर्सन से, वो पूछा गया है कौन सा हमें दिया गया है। इसका सही उत्तर दिया गया है वो दिया गया है के डब्ल्यू। के डब्ल्यू आप यहाँ पे देख सकते हो, के जो है वो रहा यहाँ पे और इसके इमीडिएट राइट पे कौन बैठा है, डब्ल्यू बैठा है। यानी इस क्वेश्चन का सही उत्तर है हमारे पास वो है D option K W. I hope आप सभी को ये क्वेश्चन भी समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लास्ट क्वेश्चन 51 नंबर क्वेश्चन जो इस पजल से पूछा गया है, who is sitting to the immediate left of R, यानी इमीडिएट लेफ्ट कौन बैठा है आर से, आर जो है वो यहाँ पे बैठा है, इसके इमीडिएट लेफ्ट यानी इसका लेफ्ट इस तरफ होगा, इसका इमीडिएट लेफ्ट कौन बैठा है वो बैठा है डब्ल्यू। यानी इस क्वेश्चन का डायरेक्ट हमारे पास आंसर कौन सा बन चुका है, वो बन चुका है हमारे पास direct A option W. W जो है वो हमारे पास बैठा है इमीडिएट लेफ्ट ऑफ हमारे पास आर, यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है हमारे पास ए ऑप्शन डब्ल्यू। सो ये था हमारे पास कंप्लीट सेशन जो कि Intelligence Bureau के पेपर के लिए तैयार किया गया था। इसमें हमने 50 प्लस क्वेश्चंस कवर किए हैं विद डिटेल, यानी हर एक क्वेश्चन को मैंने आपको डिटेल में समझाया है। अगर आपको ये Marathon Session अच्छा लगा हो तो आप इस सेशन को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल Wifi Education को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, ताकि इस तरह की जो इन्फॉर्मेटिव वीडियोस होती हैं उनको आप बिल्कुल भी मिस ना कर पाएँ। अगर आप current affairs का एक Marathon Session चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हो। एक current affairs का भी Marathon Session ले लिया जाएगा आपके एग्जाम से पहले। ये रीजनिंग का सेशन आप एग्जाम से पहले देख के जुड़ जाइए। इस तरह के क्वेश्चंस अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं Intelligence Bureau के और एसएससी के एग्जाम में, इसलिए आपको इस तरह के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। इस इस वीडियो को आप दो से तीन बार रिपीट कीजिए, आपको हो सकता है इसमें काफ़ी सारे क्वेश्चन आपको इसी टाइप के एग्जाम में डायरेक्ट मिल जाएं। इसलिए आपको इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी ज़्यादा से ज़्यादा करना है। अगर आप इस सेशन की पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हो वो आप हमारे Telegram channel Wifi Education channel से डाउनलोड कर सकते हो। वहाँ पे इसकी जो पीडीएफ है वो अपलोड कर दी जाएगी, वहाँ से आप इस सारे सेशन की पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। सो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको current affairs का एक Marathon Session चाहिए जिसमें हम अप्रॉक्सीमेटली तीन से लेकर छः महीने तक के current affairs कवर करेंगे, अगर आप इस सेशन को चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हो। वो भी आपके लिए एक से एक या फिर दो दिन तक शेड्यूल करवा दिया जाएगा। सो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thanks for watching, take care, good bye, God bless you all, keep supporting Wifi Education. और टेलीग्राम चैनल पर आप ज्वाइन जरूर कीजिए, वहाँ पे इसकी पीडीएफ आपको अपलोड कर दी जाएगी। So thank you so much.